हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to testbook dot com. I hope so मेरी ऑडियो वीडियो आपके दिमाग में, आपके दिल में अच्छे से जा रही होगी। और दोस्तों आज हम लोग यहाँ पर स्टैटिक जीके सीखने वाले हैं। इस एक से डेढ़ घंटे में बहुत सारे 200 से ज़्यादा क्वेश्चन हम लोग बनाएंगे और शानदार तरीके से सीखेंगे। तो गाइस देखिए, यहाँ पर मैं सबसे सबसे ये इल्तिजा करना चाहूँगा कि वीडियो अगर आपको अच्छे से सुनाई दिखाई दे रहा है तो अपने दोस्तों के साथ जल्दी से शेयर कर दे वीडियो को, है ना, लिंक भी शेयर कर दे अपने अपने ग्रुप में जहाँ जहाँ पर भी आप पढ़ते हैं। और साथ साथ मैं आपसे ये बोलना चाहूँगा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ ये बोलना चाहूँगा कि क्वेश्चन को सब लगाना है, सारे क्वेश्चन लगाएंगे, शुरू से लेकर के अंत तक सारे क्वेश्चन लगाएंगे और सारे क्वेश्चनों के जवाब देने, भले नहीं आते कोई दिक्कत नहीं है, गलत जवाब दे करके सही को सीखेंगे। क्योंकि हमेशा मैं एक बात बोलता हूँ कि गिरते हैं सह सवार ही मैदान जंग में, वो तिफ्त क्या जाने जो घुटनों के बल चलते हैं। तो बेटा सह सवार बनना है, मतलब योद्धा बनना है और सभी क्वेश्चनों को लगाना है। गलतियां ही इंसान को सिखाती हैं, ठीक है। तो गाइज are you ready? जय हिंद के साथ शुरुआत करते हैं। पचास बच्चे जल्दी से हो जाते हैं तो हम लोग यहाँ पर शुरुआत करते हैं, क्वेश्चनों को देखेंगे, उनको अच्छे से समझेंगे, जवाब देते चलेंगे। टप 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 टप, दो सौ क्वेश्चन खत्म, क्लास खत्म, ठीक है। चलिए, तो कितने लोग यहाँ पर दो सौ क्वेश्चन लगाने वाले हैं? अदिति बोले सर मैं लगाने वाली हूँ, मेरा एफकैट का एग्जाम है। अंकित बोल रहा है सर आज सारी क्लासेस करेंगे, आज का पूरा जो डेटा है वो आपके नाम है। हमारे साथ जो है वो अभिजीत, खुशबू, अभिप्रिया, सपना, सौरभ, उन्नति, सब लोग जुड़ गए हैं। पचास बच्चे जल्दी से हो जाते हैं तो मैं यहाँ पर शुरुआत करता हूँ, है ना। चौंसठ लाइक हो चुके हैं, पचास बच्चे अभी तक नहीं हुए हैं। जल्दी से फटाफट से हो जाते हैं। <clears throat> शुरू किया जाए भाई प्रशांत, एक बार अपने अपने ग्रुप में शेयर कर दो तो सभी लोग आ जाएंगे, है ना, नोटिफिकेशन, क्योंकि अभी हाँ चलिए जल्दी से फटाफट से पचास बच्चों का इंतजार कर रहा हूँ। जब तक पचास बच्चे होते हैं मैं बताता हूँ, एसएससी बैच नंबर थ्री शानदार बैच है बेटा। यहाँ पे आपकी हर लेवल की तैयारी कराई जाएगी, हर लेवल की तैयारी, समझ रहे हो कि नहीं, टिंग से लेकर टोंग तक। टिंग में आपको सिखाया जाएगा live classes, practice question, test मिलेंगे पचास, पीडीएफ नोट्स मिलेगा रिवीजन के लिए, कूपन कोड लगाना पंकज सी, ठीक है। अभी प्रिया ये कूपन कोड अपने दोस्तों को भी बताओ, ये कूपन कोड से आपको डिस्काउंट मिलेगा। चलिए गाइस, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है, भारत का सबसे ऊंचा पॉइंट है कंचनजंगा, ये कहाँ पर स्थित है? नेपाल में, सिक्किम में, हिमाचल प्रदेश में है या आपका कश्मीर में है? कंचनजंगा कहाँ पे? जनता का जवाब आना शुरू हो गया होगा। वैसे तो सबसे ऊंचा पॉइंट है माउंट एवरेस्ट, पूरे हिमालय का सबसे ऊंचा पॉइंट है माउंट एवरेस्ट। <coughs> लेकिन एवरेस्ट जो है बेटा ये कहाँ पर है? ये हमारे नेपाल में है, eight eight four eight metre, ये कहाँ पर है? नेपाल में। लेकिन भारत का सबसे ऊंचा पॉइंट कौन सा है? इंडिया का सबसे ऊंचा पॉइंट है जो पूरी तरीके से इंडिया में है, वो सिक्किम का कंचनजंगा है। कहाँ पे बेटा? सिक्किम का कंचनजंगा, पचासी छियासी मीटर की ऊंचाई है इसकी।
जितने लोग ऑप्शन नंबर थ्री बोल रहे थे जवाब उनका सही था। अगला क्वेश्चन है बेटा, विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? गाइस सुबह करंट अफेयर्स क्लास में मैंने बताया था कि ओशियन जो हमारी समिट समिट हो रही है, वन ओशियन समिट कहाँ पर हो रही है? फ्रांस में हो रही है। हमने आपको बताया था कि महासागर दिवस कब मनाएंगे, एक को, इक्कीस को, आठ को या छब्बीस को। तो जनता ने यहाँ पर जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर हमारा जो महासागर होता है कुछ इस तरीके से होता है ना, यहाँ से यहाँ तक पूरा फैला होता है। तो आठ जून के ऊपर टिक करते हैं, नंबर लेते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन लाते हैं, राष्ट्रीय कौन सा नेशनल पार्क में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड आपको देखने को मिलेगा? सुंदरवन है, that was the Murlen national park है, मानस है या थार है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड बर्ड एक बड़ा पक्षी होता है बड़ा सा, और ये हमारे कहाँ पर देखने को मिलेगा? ये एक बर्ड होता है बहुत बड़ा सा, कहाँ पे देखने को मिलेगा? तो जनता बोली है सर ये राजस्थान में आपको देखने को मिलेगा, राजस्थान के हमारे जो मरुस्थल है वहां पर ये आपको देखने को मिलेगा, और वो जगह का नाम बेटा desert of park of Thar है, थार का डेजर्ट में आपको देखने को मिलेगा। <coughs> चार नंबर, एक एक क्वेश्चन को ध्यान से बनाना है आपको। यहाँ पर बेटा किस क्रिकेटर को हम लोग the Pied Piper of Punjab बोलते हैं? अब पाइडर पाइपर ऑफ पंजाब कौन है बेटा? इन्होंने बहुत सारी जो है वो उपाधियां हासिल की हैं। युवराज हैं, रितिंदर सिंह सोधी हैं, नवजोत सिद्धू हैं या अमर, मोहिंदर अमरनाथ हैं। पाइडर पाइपर ऑफ पंजाब किसको बोलते हैं? शानदार तरीके से जनता जवाब दे रही है कि सर पाइडर पाइपर की अगर आप लोग बात करेंगे तो मैं तो यूवी की तरफ जाऊंगा। यूवी का मतलब है युवराज सिंह, यूवी युवराज सिंह यहीं पे होना चाहिए बेटा। बहुत सारी उपाधियां इनके नाम है। इन्होंने लिखा है किताब जिसका नाम है test of my life. Test of my life जो है वो इनकी किताब है, ये भी आपको याद रखना है। आगे चलते हैं, ध्यानचंद पुरस्कार बेटा ये हमारा कितना पैसा मिलता है बेटा? पहले इसको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार बोलते थे। 1991 में सबसे पहला पुरस्कार, सबसे पहला किसको मिला था? ये हमारे विश्वनाथन आनंद को, चेस प्लेयर को मिला था बेटा। उसके बाद से ये हर साल एक पर्सन को मिलता है, लेकिन 2021 में इसका नाम बदल करके रख दिया गया ध्यानचंद पुरस्कार, और पहली बार 12 खिलाड़ियों को एक साथ मिला हुआ है, जिसमें आपके जितने भी हमारे ओलंपिक विनर हैं, पैरा ओलंपिक विनर हैं और हमारे मन, मनप्रीत सिंह है जो हॉकी टीम के कैप्टन, सबको मिला हुआ है। दस लाख रुपए का प्राइज मिलता है। एक बहुत बड़ा ये हमारे अचीवमेंट है जितने लोग यहाँ पर बोल रहे हैं। <clears throat> यार पच्चीस लाख होना चाहिए क्या, है ना? ध्यानचंद अवार्ड में पच्चीस लाख पैसा मिलता है। <clears throat> तो भैया दस लाख जितने लोग बोले वो केवल वही सही है, दस लाख नहीं, पच्चीस लाख नहीं, दस लाख है बेटा। दस लाख इज राइट आंसर. यार तुम लोग कंफ्यूज कर दिए, दस लाख रुपए मिलता है। अगला क्वेश्चन क्या है, सूर्य से बेटा पृथ्वी की दूरी कितनी है? देखिए यहाँ पे केपलर दस लाख रुपए मिलता है। केपलर ने बताया कि हमारे चारों तरफ दीर्घवृत्ताकार पथ पे चक्कर लगाती है पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ। ये जो हमारी दूरी है, एवरेज दूरी बेटा क्या है? तो कहती है यहाँ पर अगर देखेंगे तो ये सबसे पास में दूरी होती है, पास को हम लोग बोलते हैं पेरीहीलियन। क्या बोलते हैं? पेरीहीलियन।
ठीक है। और जो सबसे दूर में होती है इसको हम लोग बोलते हैं एपीहीलियन। तो एपीहीलियन और पेरीहीलियन ये दो कंडीशन होती हैं। ये हमारे एक सौ उनचास मिलियन किलोमीटर है और ये हमारी एक सौ बावन मिलियन किलोमीटर है। ऑन एन एवरेज देखेंगे तो डेढ़ सौ के ऊपर टिक करते आगे बढ़ते हैं। याद रखिएगा पेरीहीलियन बेटा कब होता है? जनवरी चार को होता है, ठीक है, और हमारा ये जुलाई में होता है, है ना, तीन जुलाई को। तो ये हमें याद रखना है दूर और पास वाला किस्सा। चलिए डेढ़ सौ मिलियन जितने लोग बोल रहे हैं जवाब सही। अभी तक बेटा डेढ़ सौ लोग हो जाते, लेकिन अभी हम लोग धीरे धीरे चल रहे हैं। क्या आप लोगों ने एसएससी की तैयारी नहीं करनी है बेटा? एसएससी का एग्जाम सामने मुंह फाड़ के बैठा हुआ है अप्रैल में और मई में। एसएससी की तैयारी अगर हमें करनी है तो भैया पूरा वीडियो देखते हैं, मजा आएगा। अगर आप लोग एसएससी के ऐसे वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ भैया सपोर्ट करिए। डेढ़ सौ बच्चे अभी तक हो जाते हैं, जरा एक बार सभी लोग जय हिंद लिख करके डेढ़ सौ हो जाते हैं। कैप्टन मार्गन हो चाहे देवाशीष हो, अंकित एस हो, सभी लोग डेढ़ सौ के ऊपर चलते हैं। यही मौका बेटा। <laughs> विष्णु प्रिया प्रगति झा बोले सर हम तो यहाँ पे टिक के बैटिंग कर रहे हैं, छक्के चौके मार रहे हैं। चलिए जल्दी से डेढ़ सौ हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे? स्टैंडियन जो हमारी मेरिडियन है बेटा, जिसको हम लोग आईएसटी बोलते हैं, मिर्जापुर से गुजर रही है हमारे इंडिया में, कौन कितने राज्यों से गुजरती है? तीन, पाँच, छः या चार, कितने राज्यों से गुजरेगी? जनता यहाँ पे क्या होना चाहिए? <coughs> अदिति बोले सर अगर आप इंडियन स्टैंडर्ड टाइम की बात करेंगे, आईएसटी की बात करेंगे, तो ये हमारे जो साढ़े बयासी डिग्री से गुजरती है और हमारे जीएमटी से कितने आगे है? साढ़े पाँच घंटे आगे है। सर ये हमारे पांच राज्यों से होकर गुजरती है, पांच राज्यों से होकर गुजरती है। पांच वाले मुस्कुरा रहे हैं, जवाब उनका सही है बेटा। वो कौन कौन से राज्य हैं देखो बेटा, साढ़े तेईस बयासी डिग्री है, यह सबसे पहले यूपी से गुजर रही है, यूपी के बाद से हमारा मध्य प्रदेश आता है, दूसरे पे छत्तीसगढ़, उड़ीसा एंड आंध्र प्रदेश। बेटा ये हमारे राज्यों से गुजर रही है, ठीक है ना। यूपी से मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ एंड उड़ीसा। मिर्जापुर बेटा वो जगह है जहां से गुजर रही है। क्लियर हो गया भाई? चलिए अगला क्वेश्चन ठोकते चलते, अकबर के शासनकाल में किसका निर्माण नहीं हुआ था? दिल्ली का लाल किला, आगरा का किला, इलाहाबाद का किला या लाहौर का किला? क्या होना चाहिए बेटा? अकबर ने नहीं कराया, या तो इसका निर्माण शाहजहां ने कराया है या किसी और ने कराया। ठोकते चलो बेटा, रोकना नहीं है। <coughs> तो जनता बोली है सर यहाँ पर अकबर के क्या जो किला है इसका निर्माण अकबर ने आगरा फोर्ट, इलाहाबाद फोर्ट, आगरा कराया है, लेकिन रेड फोर्ट का निर्माण बेटा शाहजहां ने कराया। किसने? शाहजहां ने इसका निर्माण कराया हुआ। अगला क्वेश्चन ठोकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? साइलेंट वैली नेशनल पार्क कहाँ पे स्थित है? साइलेंट वैली की बात सर कर रहे हैं, जल्दी से बताते चलते कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो जनता यहाँ पर बोली है सर, विहान बोला है सर साइलेंट वैली आपने बताया था कि सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, ये केरल में है। Kerala is right answer. तो केरल बोल रहे जवाब उनका एकदम सही है। इनमें से कौन सी झील जम्मू एंड कश्मीर में स्थित है? फुलझर है, कोलूरू है, अंचर है या हमीसर झील है? बेटा क्या होना चाहिए जम्मू कश्मीर में? दिमाग को हिला देने वाला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। तो गाइस फुलझर झील जो हमारे एसएससी के सीजीएल में पूछा गया क्वेश्चन है, ये हमारे छत्तीसगढ़ में, कहाँ पर बेटा? छत्तीसगढ़ में आपको देखने को मिलेगा। बेटा कोलूरू झील सौ बार बताया हुआ है, आंध्र प्रदेश में, ठीक है। अगर हम लोग हमीसर की बात करें तो बेटा गुजरात में है, तो ये गुजरात में, तो अंचर झील ये सब पूछे गए, ये हमारे प्रीवियस ईयर के पेपर में सब पूछे गए, फुलझर भी पूछे गए, कोलूरू भी, हमीसर भी।
अब बचा अंचर झील, बेटा ये श्रीनगर में पास में काफी शानदार झील है, लोगों को यहाँ पे पता नहीं था। आगे बढ़ जाते अगला क्वेश्चन ठोकते चलते हैं। <clears throat> रणथंभौर बेटा कहाँ पर स्थित है? प्रतापगढ़, राजसमंद, सवाई जोधपुर या सीकर? बेटा राजस्थान तो सबने पढ़ाया हुआ है, लेकिन बेटा अगर आपसे इस डिस्ट्रिक्ट का नाम पूछ लेंगे तो क्या ठोक के आओगे? यहाँ जनता बोलेगी सर रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान सर याद नहीं आ रहा है। बेटा देखो क्वेश्चन बनाने हैं ना, सिलेक्शन लेना है तो क्वेश्चन बनाने पड़ेंगे। अदिति यहाँ पर जो सही जवाब है ये हमारा कौन सा? सवाई माधोपुर। सवाई माधोपुर जितने बच्चे बोल रहे हैं उनको एक बार मैं बधाई देना चाहूंगा, उनका जवाब बिल्कुल सही है, है ना हर्षिका? अगला क्वेश्चन कौन सा है? तेलंगाना में बेटा कौन सा आपको डैम देखने को मिलेगा? तेलंगाना में नागार्जुन सागर है, मैटूर है, बान विष्णु है या कृष्ण राजा है? तेलंगाना पूछता है बेटा, जो हैदराबाद से, सॉरी जो हमारा आंध्र प्रदेश से अलग होकर बना था। काफी शानदार ये जगह है, कल आपने देखा था सात डिस्ट्रिक्ट हमारे जो है वो ग्राम संसद योजना में चुने गए। जनता बोले सर नागार्जुन सागर बेटा कृष्णा नदी के ऊपर बना हुआ है। बेटा किसके ऊपर? कृष्णा नदी के ऊपर बना हुआ शानदार डैम है, याद रखिएगा। ये हमारा कहाँ पर है? ये तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। <clears throat> ज्वालामुखी की जो गतिविधि होती है, ज्वालामुखी हमारा फटा है ना, ठंडा पड़ गया, बारिश का पानी इकट्ठा हो गया, बेटा ये झील कौन सी बन गई? ग्लेशियर है, टेक्टोनिक है, क्रेटर है या हमारा भूस्खलन है? बेटा ये झील का नाम ठोकते चलना है। सभी बच्चे यहाँ पर जितने भी नए बच्चे हैं वीडियो को देखने के बाद पूरा वीडियो के क्वेश्चन लगाइएगा, नंबर मिलने वाले हैं। <clears throat> तो यहाँ पे जनता बोलेगी सर ज्वालामुखी का जो हमारा मुंह होता है उसको क्रिएटर बोलते हैं। बेटा क्या बोलते हैं? क्रिएटर बोलते हैं। ये झील हो गई क्रिएटर झील। टेक्टोनिक का मतलब होता है कोई उल्का पिंड गिरा ना, उल्का पिंड गिरा, उससे जो झील बनती है that was not tectonic झील। अगला क्वेश्चन ठोकते हैं, लद्दाख को लहासा से, मतलब तिब्बत को लहासा से कौन जोड़ता है? That was लनकला पास है, बुर्जिला पास है, बबुरा पास है या हमारा खैबर है? सर देखिएगा यहाँ पे क्वेश्चन पूछा लहासा को लद्दाख से, तिब्बत को लद्दाख से कौन जोड़ता है? ठोकते चलो बेटा, <clears throat> जितने भी बच्चे ठोकते चलेंगे, कोई भी बच्चा यहाँ पे चूकेगा नहीं। <clears throat> लनकला पास, जितने लोग यहाँ पर ललकना पास बोल रहे हैं उनका जवाब यहाँ पे सही है। कई बार मैंने बताया हुआ ये सही जवाब होना चाहिए। अफगानिस्तान को बेटा पाकिस्तान से कौन जोड़ता है? पाकिस्तान को अफगानिस्तान से जोड़ता है खैबर दर्रा, ठीक है ना। आगे चलते अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ग्रैमी पुरस्कार संगीत, उद्योग, नृत्य या मनोरंजन, किसमें दिया जाता है? जल्दी से जवाब देना सभी को। ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो जनता बोले सर म्यूजिक इंडस्ट्री में होना चाहिए। म्यूजिक इंडस्ट्री जितने जनता जनता बोले जवाब उनका एकदम सही है। याद करिए द्वितीय विश्व युद्ध के लिए जापान का ने हिरोशिमा पे जो बम गिराया था उसका नाम क्या था? लिटिल बॉय था, आ, लिटिल डेविल था, लिटिल फ्लाई था या इनमें से कोई नहीं? हिमोशिमा, हिरोशिमा और नागासाकी साथ सभी को याद है। अगस्त में हमारे यहाँ पर यह बम को गिराया गया था, हमने नहीं गिराया था यार, हमारे यहाँ पे 1945 में बम गिराया गया। तो हिरोशिमा में जो बम गिराया गया था उसका नाम था लिटिल बॉय, और फैट बॉय नाम का जो बम था वो नागासाकी पे जापान में गिराया गया था। तो जितने लोग यहाँ पर दो नंबर बोल रहे हैं जवाब उनका सही है।
गोपापुरम की जो शैली है बेटा, गोपापुरम मंदिर की, ये कैसी है? नागरा है, मध्यकालीन भारत है, द्रविडियन है, या इनमें से कोई नहीं? सर ने गोपापुरम का मंदिर पूछा हुआ है। बेटा जनता को रुकना नहीं है यार, है ना। एसएससी वाले बच्चों, आप लोगों के लिए स्पेशल क्लास चल रही है, तो बेटा थोड़ा सा आप सभी लोगों से अनुरोध है, पूरे वीडियो को देखिए, मजे करिए, यहाँ पर चैन से आप इस क्वेश्चन को लगाइए, कोई दिक्कत नहीं आएगी, समझ रहे हो कि ना। जनता यहाँ पर बोले सर गोपापुरम का मंदिर कर्नाटक में, और कर्नाटक में चाहे हमारा तमिलनाडु में जितने भी मंदिर होंगे सब द्रविडियन स्टाइल के बनेंगे, समझ रहे हो बाबू। गुजरात और मध्य प्रदेश में बेटा जितने भी मंदिर होंगे एमपी और गुजरात में नागरा स्टाइल में बनेंगे, समझ रहे हो कि नहीं। तो ये हमको याद रखना है, द्रविडियन स्टाइल गोपापुरम कर्नाटक में। जनता बोले सर हमको ये पता ही नहीं था मंदिर है कहाँ पे, कोई बात नहीं, अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। इनमें से कौन सा किला अपने मूल रूप से निर्मित कब अब तक बना हुआ है? कौन सी किला अपने मूल रूप में निर्मित से लेकर अब तक है, जब से बना तब से ऐसा ही है, कोई इसमें चेंजमेंट नहीं किया। भटनेर है, बनेर है, बयाना का है, बस्तरगढ़ का है, बसंतगढ़ का। ये क्वेश्चन का जवाब तो यार हमको ही नहीं पता चल रहा है <laughs> कि जैसा था वैसा ही है। तो गाइस देख लेते हैं, कंप्यूटर जीसी का सहारा ले लेते हैं। यहाँ पे जनता बोली है बनेड़ का किला जो है जैसा था वैसा ही है, कोई बात नहीं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में जल संचय को लेकर के, वाटर हार्वेस्टिंग को लेकर के मैग्सेसे अवार्ड जीतने वाले साइंटिस्ट का नाम क्या है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है बेटा ये। डॉक्टर सुहास पी वानी है, राजेंद्र कुमार है, डॉक्टर शिव कुमार है, डॉक्टर पी आर है। बेटा जब पानी को इकट्ठा करने के लिए इन्होंने टेक्नोलॉजी बनाई थी, जनता यहाँ पर बोल रही है सर यहाँ पर सही जवाब होना चाहिए, मुझे भी लग रहा है राजेंद्र सिंह जी जो थे उन्होंने इसको बनाया था और ये मैग्सेसे अवार्ड जीते। बेटा इंडोनेशिया की मुद्रा क्या है? रिगिट है, फ्रैंक है, रूपी है, भट्ट है। इंडोनेशिया की मुद्रा क्या है बेटा? <coughs> कैपिटल इसकी जकार्ता और जल्दी यहाँ पे शिफ्ट होने वाली है। करंट अफेयर्स वाले बच्चे जानते होंगे कि इंडोनेशिया की जो है वो शिफ्ट होने वाली है। तो मलेशिया और इंडोनेशिया बड़ा कंफ्यूजन होता है, मलेशिया कौन सा है, इंडोनेशिया कौन सा है। तो हमारे इंडोनेशिया की कैपिटल है, हमारे इंडोनेशिया की जो करेंसी है वो है इंडोनेशियन रूपी, मलेशिया की है हमारी रिगिट। मलेशिया की पूछेगा तो रिगिट ठोक के चले आएंगे, कंफ्यूजन बहुत होता है इस वाले क्वेश्चन में, कोई बात नहीं। अफगान और भारत के बीच में मैत्री डैम के नाम से इसको हम लोग जानते हैं। सवाल कोट है, बहियार कोट है, सलमा डैम है या अपर करनाली है। सर ने क्वेश्चन पूछा है मैत्री डैम के नाम से हम किसको जानते हैं। आपके सामने ऑप्शन ठुके हुए हैं, ठोकते चलेंगे। तो यहाँ पे जनता बोली सर अफगानिस्तान की कैपिटल काबुल है। क्या बेटा इसकी कैपिटल काबुल है और यहाँ की करेंसी अफगानी अफगानी है। क्या बेटा अफगानी अफगानी यहाँ की करेंसी है। गाइस यहाँ का जो डैम, ये डैम बना हुआ है भारत और बीच में सलमा डैम के नाम से जानते हैं। अब इसको मैत्री डैम भी ठोकेंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ओडिसी नृत्य द्वारा किस मंदिर के चित्रण किया गया? ओडिसी नृत्य जो है ये डांस करते हुए नृतकों का चित्रण आप कहाँ पे देखेंगे? जगन्नाथ टेम्पल में, खजुराहो में, कोणार्क मंदिर में, अजंता और एलोरा में। बेटा कहाँ पर देखेंगे? ओडिसी नृत्य करते हुए महिलाओं का चित्र बनाया गया, काफी शानदार है बेटा। तो बेटा खजुराहो का टेम्पल में तो जानते हो क्या बना हुआ है, हमसे ज्यादा तुम लोग जानते हो। ये बेटा सन टेम्पल है, ये हमारे अजंता एलोरा में जो है वो पहाड़ों को काट करके गौतम बुद्ध और बाकी की प्रतिमाएं बनी हुई। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा हमारा जगन्नाथपुरी। बेटा जितने लोग जगन्नाथपुरी बोल रहे हैं ये हमारे चार धामों में से एक है। जय जगन्नाथ। एक बार यहाँ पर जितने भी उड़ीसा के लोग होंगे एक बार प्रेजेंस बता देंगे, जय जगन्नाथ। उड़ीसा से कितने लोग हैं? तो ये चार धाम का ये हमारा मंदिर है जगन्नाथपुरी, या, याद रखिएगा।
पृथ्वी की चंद्रमा को परिक्रमा लगाने में बेटा कितना टाइम ठोक लेता है? यहाँ पर जनता ऑप्शन देख लीजिएगा कितना समय लगता है। बेटा चंद्रमा की खास बात है कि जितना इसका रोटेशन टाइम है उतना इसका रेवोल्यूशन टाइम है। ये पृथ्वी के चारों तरफ घूमने में और अपने एक्सिस पर घूमने में सेम समय लगाता है। बेटा ठोकते चलो, यहाँ पे क्या होना चाहिए बेटा, यहाँ पर अगर हम लोग 200 बच्चे हो जाते हैं 15 मिनट में तो बेटा एक अचीवमेंट हो जाता है। 200 बच्चे 15 मिनट में हो जाते हैं तो <laughs> यहाँ पे विष्णु प्रिया बोले सर जय जगन्नाथ, गुरुकुल पंडित ने बोला सर जय जगन्नाथ, बहुत बढ़िया बेटा। यहाँ पे जनता बोले सर यहाँ पर तेईस दशमलव एक बटे तीन होना चाहिए बेटा, यही इसका रोटेशन भी, यही रेवोल्यूशन टाइम भी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मंढोरा नृत्य जो है ये बेटा कहाँ पर होता है? मंढोरा का नृत्य कहाँ पे होता है? गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान। ठोकते चलो बेटा, मंढेरा का नृत्य सर पूछना चाह रहे हैं। <clears throat> तो यहाँ पर जनता बोले कि सर नाम से लग रहा है कि सर ये हमारा नृत्य जो है ये गुजरात में होता है। मंढेरा का नृत्य बेटा गुजरात में होता है, बाकी का तुम लोग जानते हो डांडिया और वो गर, गरबा यहीं पे होता है। अगला क्वेश्चन ठोकना, डोडोमा बेटा एक माँ नहीं, डोडोमा कहाँ पे होती है, कहाँ की राजधानी है? इंडोनेशिया, नाइजीरिया है, तंजीनिया है या चाड है? बेटा डोडोमा कहाँ की कैपिटल है? तो जनता को यहाँ पर पता है कहाँ की कैपिटल है। <clears throat> तो जनता ने यहाँ पर टिक करना शुरू कर दिया है कि सर डोडोमा जो है ये हमारे एक अफ्रीकन कंट्री है, उसकी कैपिटल है। यहाँ पे तंजानिया जितने लोग बोल रहे हैं मैं उन सभी लोगों को बधाई देना चाहता हूँ क्योंकि उनका जवाब बिल्कुल सही है, ठीक है, बमका। तो यहाँ पर तंजानिया जितने लोग बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है, Dodoma is the capital of Tanzania. अगला क्वेश्चन ठोकते चलते हैं, अकबर दुर्ग को आप किसके नाम से जानते हैं? अकबर दुर्ग इसको हम लोग बोलते हैं आमेर का किला है, चित्तौड़ का, मैगजीन का या जयपुर का। अकबर दुर्ग बेटा किसको ठोकेंगे? बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपके सामने, अकबर का किला। तो गाइज अकबर का किला हम यहाँ पर मैगनीज के दुर्ग को बोलेंगे। काफी लोगों को नहीं पता मैगजीन का जो दुर्ग है उसको अकबर दुर्ग बोलते हैं। कई लोग गलत करके आते हैं क्वेश्चन। चीन की मुद्रा क्या है बेटा? येन है, वोन है, येन है, रेगमिमी है या लीरा है? तो बेटा याद रखिएगा हमारे चीन की मुद्रा बहुत इंपॉर्टेंट है, नई नई उसने चेंज की है। तो यहाँ की मुद्रा कौन सी है? सबसे पहले तो रेनमिनी की तरफ जाएंगे। रेनमिनी के साथ साथ हमारे यहाँ के जापान की मुद्रा क्या है? येन है। हमारे वोन जो है ये कोरिया की मुद्रा है, कोरिया। और लीरा जो है ये हमारे इटली की मुद्रा है, इटली की ये जो मुद्रा है लीरा है। ठीक है बेटा, आगे चलते ठोकते चलते आराम से बनाते चलते। अगला क्वेश्चन क्या है? कनाडा की बेहतर राजधानी क्या है? बीजिंग है, जॉर्ज टाउन है, सेंटियागो है या ओटावा है? जल्दी से ठोकिए बेटा क्या होना चाहिए। <laughs> तो यहाँ पे जनता ने आ, यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए कि हाँ ठीक है। यहाँ पर जनता बोली है कि सर सही जवाब होना चाहिए हमारा जो Ottawa is a capital of, हाँ Ottawa is right answer, Ottawa Canada की। बीजिंग सभी लोग जानते हैं चाइना की है बेटा। जॉर्ज टाउन बेटा गुयाना की है, गुयाना बेटा एक कैरेबियन कंट्री वहां की है। उसके सेंटियागो बेटा चिली की है। बेटा ठोकते चलना है, ऐसे एग्जाम में याद होना चाहिए। चाइना की है, चीन की है बेटा, गुयाना की है, चिली की है, सेंटियागो चिली की है, ठीक है ना। इनमें से सब यूरोप को हमारे एशिया से अलग कौन ठोक देता है? एंडीज है, अफ्रीका है, कोसियाको है या यूराल है? बेटा इस तरफ यूरोप है, इस तरफ एशिया है, कौन ठोक रहा है बेटा? दोनों को अलग कौन ठोक रहा है?
जनता यहाँ पर बोले सर आप अगर इसको एशिया में देखेंगे, एशिया में हमारा जो पर्वत है यूरोप को अलग करता है, उसका नाम बेटा क्या है? जो बोले सर यूराल की तरफ जाइए, ठोकते चले जाइए, यूराल की तरफ जाइए, यहाँ पे फोल्ड माउंटेन है, सही जवाब। अगला क्वेश्चन ठोकते हैं, हरियाणा हरिकेन बेटा किसको बोलते हैं? अभी आप लोगों ने पॉइंटर पॉडी पाइपर ऑफ पंजाब देखा था, यूवी को बोलते हैं। यहाँ पे हरियाणा हरिकॉन कौन है बेटा? इनकी कभी मूवी भी आई थी जिसको हम लोग 83 के नाम से जानते हैं, उसमें जो कलाकार निभाए थे कौन थे बेटा? वो बहुत बढ़िया कलाकार थे, रणबीर कपूर, रणबीर सिंह थे ना बाबू। यहाँ जनता बोलिए सर सही जवाब होना चाहिए Kapil ji, Kapil Dev is right answer. हम सभी के आदर्श हैं कपिल जी, 1983 में वर्ल्ड कप भी जिताए थे। ठोकते चलते अगला क्वेश्चन, हमारे यहाँ पर सन जो है वो अगर देशांतर रेखा को देखेंगे तो कितने दो देशांतर रेखाओं को कितने देर में पार कर लेता है? 6, 8, 15 या 4? क्या होना चाहिए सही जवाब? ठोकते चलो बेटा, क्या होना चाहिए सही जवाब? <coughs> जनता बोले सर सही उत्तर होना चाहिए। जितने लोग बोल रहे हैं सर चार चार चार, यहाँ पे चार लोग जितने लोग बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल विचार भी सही है, एकदम जवाब भी सही है। तो चार इज राइट आंसर. सूर्य जो है वो हमारा चार देशांत चार मिनट में एक देशांतर रेखा को क्रॉस कर लेता है। इनमें से मेघालय में बेटा कौन सी झील स्थित है? समस्त कोटा है, उमिया झील है, भोजताल है या तमदिल झील है? मेघालय की बेटा झील का नाम बताना है बेटा, काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो भैया यहाँ पे अगर हम देखेंगे मेघालय, मेघ का घर जहाँ पर है वहां पे हमारी उमियम ताल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, उमियम ताल, ठीक है बेटा। भोज ताल आप सभी को मालूम है, यह हमारे कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है, ठीक है ना, मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगी भोज ताल। चलिए अगला क्वेश्चन बनाते हैं। यहाँ पर सिंधु जल संधि के तहत पश्चिम में कौन कौन सी नदियों को शामिल किया गया है? बेटा 1960 में हमारे और पाकिस्तान के बीच में, भारत और पाकिस्तान के बीच में ये सिंधु जल संधि हुई थी। कौन कौन सी नदियां इसमें थी? India China Sutlej, India Ravi, Indus Ravi Sutlej है, इंडस ब्यास सतलज है, इंडस झेलम सतलज है या इंडस चेनब सतलज है? क्या होना चाहिए? जनता बोले सर बढ़िया क्वेश्चन है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो हमारे पाकिस्तान में जो नदी जाती है वो हमारी सिंधु नदी है, रावी नदी और सतलज नदी है, है ना, यही नदियां है ना। तो हमारे कौन कौन सी नदियां होनी चाहिए? सिंधु, झेलम और ये ये इसमें शामिल थी, मतलब ये दोनों ये नहीं आएगा, है ना। तो भाई देख लीजिए सिंधु है, चिनाब और झेलम है, इनको शामिल किया गया था, कोई बात नहीं। C number is right answer. Nepal की बेटा आधिकारिक करेंसी क्या है? बेटा अभी हमने देखा था एक एग्जाम में पूछा गया था नेपाल और इंडिया को अलग करने वाली हमारी नदी का नाम क्या, तो उसका नाम था बेटा काली शारदा नदी। काली शारदा नदी हम लोग बोलते हैं जो नेपाल और इंडिया को अलग करती है। गाइज यहाँ की जो करेंसी है नेपाल की, उसके बारे में सर ने पूछा है। जनता बोले सर करेंसी का नाम होना चाहिए Nepali rupee, Nepali rupee is right answer. जितने लोग यहाँ पर चार नंबर बोल रहे हैं उनका विचार मुझे बहुत अच्छा लगा।
अगला क्वेश्चन है, हिल स्टेशन वेनिस का पूर्व किसको बोलते हैं? कौन सा हिल स्टेशन है जिसको पूर्व का वेनिस बोला था हमारे यहाँ पर कर्जन ने? नैनीताल है, मसूरी है, कोलम है, अलझा पुंजा है। तो यहाँ पर जनता बोले सर पूर्व का वेनिस मतलब हमारा इंडिया जो है वो पूर्व में पड़ता है, और यहाँ पर जो सबसे बढ़िया हिल स्टेशन है उसका नाम है अलझा पुंजा, वेनिस इसी को बोलते हैं बेटा। चलिए अगला क्वेश्चन है, कर्जन ने इसको बोला था। हमारे यहाँ पर इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन कहाँ पे है? अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ, Geneva, New York, Rome, Paris. ठोकते चलना बेटा, रुकना नहीं है, रुकना नहीं बेटा, ठोकते चलना है। जनता बोलिए सर सही उत्तर होना चाहिए, मुझे भी लग रहा है Paris, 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 Paris is the right answer. हमारा अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन का जो सेंटर है वो पेरिस में आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन ठोक लें, द मोजार्ट ऑफ मद्रास के नाम से आप किसको जानते हैं? द मोजार्ट ऑफ मद्रास कौन हमारे हैं? That was A R Rahman है, इलिया राजा है, किशोर कुमार है या एस बी बाला सुब्रमण्यम है? मोजार्ट, जल्दी से जनता जवाब देती चलेगी, कोई भी बच्चा रुकेगा नहीं। एक एक प्रश्न जो है वो काफी महत्वपूर्ण है आपके हर एक एग्जाम के लिए। तो जनता यहाँ पे जवाब दे रही है सर सही उत्तर होना चाहिए, मुझे भी लग रहा था इसका सही उत्तर होना चाहिए A R Rahman. A R Rahman जो हमारे म्यूजिक डायरेक्टर है, इन्होंने कई सारे अवार्ड भी जीते हुए, नंबर ऑफ अवार्ड इनके पास बहुत सारे हैं। गाइज यहाँ पे हम लोग 280 की तरफ अब टारगेट करते हैं, सभी बच्चे टिक करके बैटिंग करेंगे, 280 को क्रॉस करते हैं। जितने भी बच्चे हैं उनसे हार्दिक अनुरोध है कि टिक करके बैटिंग करें और यहाँ पर इस आंकड़े को हम लोग ऊपर करते हैं। राजस्थान में बेटा खारे पानी की झील कौन सी है? सांभर है, चिल्का है, बारा पानी है या डल झील है? जल्दी से सभी के सभी बच्चे देखेंगे। एन एच नंबर 48 पर आपको देखने को मिलेगा, एन एच नंबर 48 पर, सॉरी एन एच नंबर 8 पर, 48 नहीं, एन एच नंबर 8 पर आपको ये झील देखने को मिलेगी, जयपुर के पास में है। यहाँ से हमारा जो है कई सारे नमक का बहुत बड़े कारखाने भी आपको देखने को मिलेंगे। जनता बोले सर सांभर के ऊपर, हाँ सांभर के ऊपर टिक करिए, सांभर के ऊपर जितने लोग टिक कर रहे हैं बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। तो गाइज यहाँ पर हाँ बिल्कुल यहाँ पे सांभर इज राइट आंसर. देखिए चिल्का झील बेटा कहाँ पे? उड़ीसा में। बारा पानी को बेटा हम लोग उमिया लेक बोलते हैं, उमिया लेक हम लोग बारा पानी को ही बोलते हैं बेटा। ये कहाँ पर है? मेघालय में आपको देखने को मिलेगी। कहाँ पर है? बारा पानी को ही दूसरा नाम हमारा उमिया लेक है। तो बेटा इसके ऊपर ध्यान दे लेते हैं। डल झील तो सभी को मालूम है, जे एंड के में, जम्मू कश्मीर में, ठीक है। ये प्रश्न पूछा जा सकता है, बारा पानी को उमिया लेक मेघालय। अगला क्वेश्चन है, डेयरी, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान कहाँ पे? करनाल, हिसार, आनंद या Jaipur? National dairy research institute कहाँ पे है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, जनता को इसका जवाब पता है, मुझे लगता है जनता बोले सर इसका जवाब होना चाहिए करनाल डिस्ट्रिक्ट में आपको ये देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ला टमाटीना ये त्योहार कहाँ का है? ला टमाटीना टमाटर से खेलते हैं, अमेरिका, स्पेन, इटली या जापान। हम लोगों के यहाँ बेटा एक होली त्योहार आता है, होली में क्या होता है, टमाटर नहीं सब कुछ से खेलते हैं। यूपी, बिहार, राजस्थान, हरियाणा। हमारे बरसाना की होली अगर आप देखेंगे लाठी मारती हैं औरतें जो हैं पुरुषों के ऊपर लाठी मारती, दे धमाधम दे धमाधम। तो बेटा ये कहाँ पे होता है? जनता बोले सर स्पेन में होता है ला टमाटीना। <laughs> बढ़िया त्योहार होता है, ला टमाटर से खेलते हैं लोग। विंध्य और सतपुड़ा की जो पीच चोटियां हैं वो कौन से आ, कौन से हमारे सबसे ऊंची हैं क्रमशः? विंध्य और सतपुड़ा की चोटियां बाद <coughs> हमारा कुमार झील है, कंचनजंगा है, धूपगढ़ है या एक और दो है। तो विंध्य और सतपुड़ा की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये हमारे आ, बोल सकते हैं कि प्लेटू पठारी एरिया में कन्वर्ट किए गए हैं और यहाँ की सबसे ऊंची पोटी हम चोटी है हमारा कालू मनार, या इसी को हम लोग सद्भावना शिखर भी बोलते हैं, गुडविल पीक भी बोलते हैं, और सतपुड़ा की धूपगढ़। हम बोथ और वन और थ्री की तरफ चले जाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? कंच कांजीरंगा नेशनल पार्क बेटा कहाँ पे है? मणिपुर में, असम में, दिल्ली में, गुजरात में। ठोको बेटा, कांजीरंगा बेटा देखने को है। तो बेटा एक सील वाले, एक सींग वाले जो हमारे राइनोज होते हैं उनके लिए फेमस है ये। <coughs> और ये हमको कहाँ पे देखने को मिलेगा? जनता बोले सर असम ठोकते चलिए, असम जितने लोग ठोक रहे हैं उन बच्चों को नंबर मिल जाएगा। आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। अगला क्वेश्चन, रसायन विज्ञान के नोबेल पुरस्कार कौन सा संस्थान देता है? बेटा नोबेल पुरस्कार की बात कर रहे हैं, कौन सा संस्थान रसायन के लिए देता है? <coughs> That was a कोलेसिंका है, रॉयल स्वीडिश एकेडमी है, स्वीडिश एकेडमी है या नॉर्जी हमारे नॉर्वियन एकेडमी है। तो गाइस स्वीडन के थे हमारे नोबेल, अल्फ्रेड नोबेल, उनके याद में ये पुरस्कार दिया जाता है। अब कुछ पुरस्कार नॉर्वे भी देता है, जैसे कि हमारा साहित्य का पुरस्कार नॉर्वे की तरफ से दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर royal Swedish academy for science के ऊपर टिक करेंगे। यह हमारा फिजियोलॉजी, रसायन और हमारे फिजिक्स के क्षेत्र में देता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, इनमें से कौन सी जनजाति नखवाई फेस्टिवल को मनाती है? नखवाई फेस्टिवल उमरिया है, उमराव है, गोंड है या कोरवा है? नखवाई फेस्टिवल किसके द्वारा मनाया जाता है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है बेटा, एक एक प्रश्न को बनाइए तभी आपका एग्जाम में सिलेक्शन होने वाला है। ठीक है, जल्दी से पूरी की पूरी जनता इस प्रश्न का जवाब देगी। तो जनता बोले सर फेस्टिवल और हमारे जो कल्चर है बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारे एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। चलिए यहाँ पे जनता बोले सर सही उत्तर होना चाहिए। जितने लोग बोल रहे हैं सर सितंबर को मनाया जाता है, ये हमारे वेस्टर्न उड़ीसा का, ये बेटा उड़ीसा के लोग यहाँ पे इस फेस्टिवल को मनाते हैं। उड़ीसा का हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है और यहाँ के गोंड जनजाति के लोग। तो यहाँ पर जितने लोग उड़ीसा बोल रहे थे उनका जवाब सही है, उड़ीसा का फेस्टिवल है और ये हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है, गोंड जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। छत्तीसगढ़ में भी कई लोग इसको मनाते हैं। तजाकिस्तान की कैपिटल क्या है? ट्यूनिस है, दुशांबे है, लोम्बे है या ताइपी है? तो गाइज यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि हमारे, हाँ <clears throat> हमारे तजाकिस्तान की कैपिटल क्या है। जल्दी से पूरी की पूरी जनता जवाब देगी, जितने भी बच्चे यहाँ पर है। तो जनता यहाँ पर जवाब देना शुरू कर दी है कि सर सही जवाब होना चाहिए। यहाँ पर जितने भी लोग बोल रहे हैं कि सर हाँ बिल्कुल मैं इस बात से सहमत हूँ कि सर दुशांबे की तरफ जाना चाहिए, दुशांबे राइट आंसर। कई लोग जो है यहाँ पर लोम्पे या ताइपे बोले, तो ताइवान की कैपिटल अगर पूछेगा तो ताइपे हो जाएगी, ताइवान की अगर कैपिटल पूछेगा तो ताइपे आपकी हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर ट्यूनिस हमारी ट्यूनीसिया की राजधानी है, ट्यूनीसिया की राजधानी क्या है? हमारी ट्यूनिस है। लोम बेटा टोंगो की राजधानी है, ताइवान की राजधानी ताइवान। सब बेटा देखो ताई से शुरू हो गए, ताइवान की कैपिटल ताइपे। चलो आगे की तरफ चलते अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
हरियाणा विज्ञान रत्न पुरस्कार हर वर्ष हर कितने वैज्ञानिकों को दिया जाता है? हर वर्ष चार, दो, छह या एक। बेटा क्वेश्चन तो काफी खतरनाक है। हरियाणा विज्ञान रत्न प्राइज हर वर्ष कितने वैज्ञानिकों को दिया जाता है? गाइस मैं होता तो क्वेश्चन छोड़ के आता, क्योंकि यहाँ पर सही जवाब है दो वैज्ञानिकों को हर साल दिया जाता है हरियाणा विज्ञान रत्न प्राइज। विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? विश्व की सबसे छोटी पर्वत चोटी कौन सी है, ये पूछा गया है। स्मॉलेस्ट पीक, बेटा सबको बड़ी तो सबको पता है, स्मॉलेस्ट की तरफ चलते हैं बेटा 300 लोग जल्दी से हो जाते हैं। स्मॉलेस्ट बेटा हम यहाँ पे करा रहे हैं, स्मॉलेस्ट चोटी कौन सी है? तो यहाँ पर जनता जनता क्या बोलना चाहेगी? <coughs> जनता यहाँ पर बोले सर सबसे ऊंची नहीं सबसे छोटी पूछा गया, जरा आप इसको देख लीजिएगा। तो यहाँ पर जनता बोली है सर बी नंबर की तरफ ज्यादातर जनता जा रही है, है ना। तो जितने लोग यहाँ पर बी नंबर बोल रहे हैं उन बच्चों को यहाँ पर नंबर मिल जाएगा। तो सटर बटर्स ये कैलिफोर्निया में, अमेरिका में जो कि है यूएसए की हमारी है सबसे छोटी है, सबसे ऊंची तो माउंट एवरेस्ट है। चलिए सटर बटर्स के बाद सबसे छोटी चोटी के बाद हम लोग चलते हैं कहाँ पर, सिर्फ 625 मीटर की हाइट है। कितनी? 625 मीटर की हाइट है। तो बेटा छोटा भी होना आजकल रिकॉर्ड बना लेता है। उकाई डैम बेटा कहाँ पर देखने को मिलेगा? उकाई डैम बताइए कहाँ पर है? गुजरात, तेलंगाना, उड़ीसा, महाराष्ट्र। जल्दी से ठोकते चलते हैं बेटा। तापी नदी के ऊपर बना हुआ, कौन सी नदी बेटा? तापी नदी के ऊपर ये डैम बना हुआ है और इसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? अगर आप लोग चाहते हैं किसी तरीके से आपके एसएससी के बैचेस चलते रहे तो थोड़ा सहयोग की जो भावना है उसको बढ़ाइए और 300 के ऊपर इस क्वेश्चन के साथ नंबर को लेके चलिए। 300 के ऊपर इस, इसके साथ आपको नंबर खींच के लेके चलना है। जनता बोले सर इस प्रश्न का जो सही जवाब है, सभी लोग बोले सर गुजरात होना चाहिए। मैं गुजरात बोलने वाले सभी बच्चों को बधाई देना चाहता हूँ। सबसे हमारा जो तापी है, तापी के किनारे डैम बना हुआ है गुजरात में। बढ़िया क्वेश्चन है। यहाँ पे एशिया <laughs> अक्षांश से होकर के गुजरती वो कौन सा है? निम्नलिखित में से कौन सा अक्षांश एशिया से होकर के गुजरता है? केवल ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, इक्वेटर है, या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न और इक्वेटर दोनों है? बेटा यहाँ पे प्रश्न को बहुत ध्यान से देखिएगा। एशिया की बात सर ने की है, हमारे कौन सा हमारा अक्षांश होकर के गुजरता है एशिया से? बेटा शानदार क्वेश्चन है। तो यहाँ पे जनता बोली है सर हमारा जो एशिया है, जैसे कि अगर आप देखेंगे तो इस तरीके से फैला हुआ है। यहाँ पे हमारा देश भारत है, यहाँ पे इंडोनेशिया और द्वीप समूह है। मतलब मुझे तो चार नंबर लग रहा है बेटा, मार दे चार नंबर। यहाँ पे जनता बोले सर चार नंबर मार दीजिए, क्योंकि हमारा इंडिया सिर्फ नहीं पूछा है, पूरा एशिया पूछा। बाबू लोगों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, तो चार नंबर वाले ऑलवेज राइट है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। मेघालय की सबसे ऊंची चोटी ठोकते चलते हैं। मेघालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? खासी है, गारो है, मिकिर है या शिलांग की पहाड़ियां है? बेटा प्रश्न समझ में आया था बेटा, क्या करना था सुदीप? हाँ चलिए जनता बोले सर 300 के ऊपर लेके चलते हैं। झा साहब राजेंद्र मंडी बोले सर 300 के ऊपर अभी हम लोग गए थे, अभी फिर से जाने वाले हैं। जनता बोले सर शिलोंग की जो पहाड़ियां ये मेघालय की सबसे ऊंची चोटी है, याद रखिएगा शिलोंग की पहाड़ियां इज राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। म्यांमार की मुद्रा ठोकते चलिए बेटा, म्यांमार की मुद्रा क्या है यहाँ पे? दैट बुजा बालबोआ है, यूरो है, कोर्डोवा है या क्या था? बेटा सर ने क्वेश्चन पूछा है मालमार म्यांमार की मुद्रा ठोकना है। तो आदर्श बोला सर म्यांमार के बारे में आपने कई बार बताया है, नाइपीडियो यहाँ की क्या है, नाइपीडियो यहाँ की हमारी कैपिटल है और मुद्रा के ऊपर जब भी बात आती है हम क्या के ऊपर ठोक के आगे बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। दिसपुर की बेटा किसकी राजधानी है? अरुणाचल, असम, छत्तीसगढ़, झारखंड। दिसपुर बेटा किसकी राजधानी है? ठोकते चलो बेटा, कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होना चाहिए जो यहाँ पे रुकेगा। <coughs> तो बेटा देखो ईटन अगर हमसे पूछेगा तो असम के ऊपर टिक करेंगे, हमने सॉरी अरुणाचल प्रदेश के ऊपर टिक करेंगे। दिसपुर हमारे आ, असम की है, छत्तीसगढ़ की हमारी क्या है, रायपुर है, झारखंड की बेटा कौन सी है, रांची है, ठीक है ना, रांची है। चलिए आगे की तरफ चल लेते हैं। यहाँ क्वेश्चन असम होना चाहिए। अगला क्वेश्चन ये आपके सामने है, <laughs> आपको बताना है कि विश्वनाथन आनंद ने किस वर्ष में पद्म विभूषण अवार्ड जीता। गाइस पहले ऐसे पर्सनालिटी जिसको खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था, राजीव गांधी पहले व्यक्ति थे, पद्म विभूषण से सम्मानित होने वाले पहले हमारे खेल के व्यक्ति थे। लेकिन किस साल मिला था, ग्यारह में, आठ में, दस में या नौ में? जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए, चेस प्लेयर है, माइंड मास्टर इनकी कहानी है। इनकी कहानी अगर आपको पढ़नी है तो किताब खरीद लीजिए, माइंड मास्टर। बहुत इंटेलिजेंट चेस के खिलाड़ी थे, दो हज़ार आठ में इनको पद्म विभूषण से सम्मानित कर दिया गया। एक बार सभी लोग इनके बारे में जान लीजिएगा। एक किनारे का ग्रह किसको बोलते हैं, a planet on its side. बेटा किसको बोल देंगे, किनारे से बेटा चल रहा है, यूरेनस है, मार्स है, अर्थ है, जुपिटर है, एक किनारे का ग्रह। बेटा क्वेश्चन आ जाएगा तो क्या जवाब देंगे? यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए। बेटा गुड मॉर्निंग इतना बड़ा नहीं लिखते हैं। यहाँ पे जनता बोल रही है कि सर सही जवाब होना चाहिए यूरेनस। बेटा ये लेटा हुआ प्लेनेट भी बोला जाता है, क्या बोलते हैं इसको, लेटा हुआ प्लेनेट भी बोलते हैं यूरेनस को, ठीक है, लाइंग प्लेनेट, झुका हुआ प्लेनेट, सब इसको बोल सकते हैं। अब गाइज ये क्वेश्चन तो तुम लोग बनाओगे नहीं, भाग जाओगे सारे के सारे। अर्थ की ट्विन किसको बोलते हैं? अर्थ का ट्विन बुध है, मंगल है, यूरेनस है, शुक्र है। बेटा अर्थ का ट्विन किसको बोलेंगे? दोस्तों यार तीन सौ बच्चे नहीं हुए यार, कैसे तुम लोग बोलो कि सर एसएससी की तैयारी हम लोगों को करनी है। एसएससी का एग्जाम मुंह फाड़ के बैठा हुआ है और अभी तक हम लोग तीन सौ प्लस नहीं हुए हैं। बेटा जल्दी से एक बार सभी लोग यहाँ पे देखिए, मैंने लाइन खींच दी है, सब लोग तीन सौ के ऊपर लेके चलते हैं। यहाँ जनता बोलिए सर सही उत्तर होना चाहिए, अर्थ का ट्विन बेटा शुक्र ग्रह को बोलते हैं, यह हमारा सबसे गर्म ग्रह भी। अगला क्वेश्चन ठोकते हैं, भारत में योजना आयोग का मुख्यालय बेटा कहाँ पर है? निर्वाचन भवन, योजना भवन, मानव अधिकार है या निर्भय भवन है? बेटा क्या होना चाहिए? तो योजना भवन, जिसको हम लोग प्लानिंग कमीशन बोलते हैं बेटा, उन्नीस सौ पचास में इसको बनाया गया था। बेटा इसके यहाँ पर जो इसका पहला प्लानिंग कमीशन नाइनटीन फिफ्टी वन में आया था। बेटा इसके चेयरमैन बेटा सी हमारे पीएम साहब होते हैं। बेटा इसको जो रिप्लेस किया गया जनवरी दो हज़ार पंद्रह में, किससे किया गया बेटा? नीति आयोग से किया गया। सब प्रश्न हमको याद होने चाहिए। पीएम साहब इसके चेयरमैन होते हैं, योजना भवन जितने लोग ठोक रहे हैं जवाब उनका एकदम सही है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, इनमें से कौन सा ऐसा हमारा ग्रह है जिसके कोई भी उपग्रह नहीं है, उसके चारों तरफ कोई नहीं चक्कर लगाता है, बेचारा अकेले बैठे रहते हैं। मरकरी है, वीनस है, मार्स है, मरकरी है, मार्स है, वीनस है, नेपच्यून है, वीनस है। देखते चलिए बेटा जवाब देना है, किसका भी हमारा एक भी नेचुरल सैटेलाइट नहीं है। ठोकते चलो बेटा क्या होना चाहिए। जनता यहाँ पे जवाब दे रही है सर इनमें से हमारे दो ग्रह ऐसे जिनका कोई भी नेचुरल सैटेलाइट नहीं है। बेटा जवाब आपको देना है। बेटा हम यहाँ पे सोच रहे थे दो सौ क्वेश्चन कराएंगे, लेकिन हम सोच रहे थे कि अभी तक तीन सौ बच्चे हो जाने चाहिए। ग्यारह बज के चार मिनट हो चुके हैं बेटा, अभी तक तीन सौ बच्चे नहीं हुए हैं। गाइस थोड़ा सा यार जोर लगाते हैं यार, कैसे काम चलेगा, जोर ऐसे काम चलेगा नहीं। तो जितने भी नए बच्चे हैं प्लीज थोड़ा सा जोर लगाइए। यहाँ पे हमारा मरकरी और वीनस के कोई भी हमारे सैटेलाइट नहीं है। मार्स के बेटा दो सैटेलाइट जिसका नाम है डिवोज और पेबोज, डिबोज और पेबोज, ये हमारे पेबोज, ये हमारे मार्स के सैटेलाइट। आगे बढ़ लेते अगला क्वेश्चन है, हृदयनाथ मंगेशकर पुरस्कार बेटा सम्मानित होने वाले पहले खिलाड़ी कौन से? सर ने क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है, हृदयनाथ मंगेशकर पुरस्कार जीतने वाले पहले खिलाड़ी कौन से हैं? विश्वनाथन आनंद है, के श्रीकांत है, सानिया मिर्जा है या वीरेंद्र सहवाग है? जनता क्या बोल रही है? जनता बोलेगी सर ये पहले खिलाड़ी हमारे जो थे उनका नाम था विश्वनाथन आनंद। बेटा आनंद का नाम हर जगह पहले नंबर पे है।
अगला क्वेश्चन क्या है? नौलखा दरवाजा बेटा, नौ लाख का दरवाजा था ये उस समय में। कौन सा था बेटा? रणथंभौर है, अमेर का किला है, सज्जनगढ़ का है या चित्तौड़गढ़ का किला है? क्या होना चाहिए? तो जनता बोलेगी सर नौलखा दरवाजा जो हमारे राजस्थान का फेमस है, हर गांव में एक नौलखा मंदिर भी होता है। यहाँ पे सही जवाब होना चाहिए रणथंभौर का किला बेटा, बहुत शानदार है। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा ठोकोगे? बृहस्पति है, शनि है, अरुण है या शुक्र है? सबसे गर्म है, सबसे हमारा चमकीला ग्रह है, सूर्य की देवी, सौंदर्य की देवी बोलते हैं, ये बेटा वीनस है। जितने लोग यहाँ पर वीनस बोल रहे हैं उनका जवाब एकदम सही है। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, भारतीय प्राणी संरक्षण का मुख्यालय कहाँ पे है? जोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर दिल्ली, हैदराबाद, पुणे, कोलकाता। ठोकते चलो बेटा, जोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जनता बोलेगी सर ये तो थोड़ा सा टफ क्वेश्चन हो गया। टफ नहीं बेटा, इजी क्वेश्चन है। इसका हेडक्वार्टर बेटा कोलकाता में आपको देखने को मिलेगा। जोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कोलकाता में, द सिटी ऑफ जॉय बोलते हैं बेटा इसको। बीसलपुर का डैम बेटा कहाँ, कौन सी नदी के ऊपर बना है? नर्मदा है, चोरुथानी नदी है, बानस नदी है, सतलज नदी है। सर ने क्वेश्चन पूछा बीसलपुर का डैम कौन सी नदी के ऊपर बना हुआ है? यहाँ पे जनता ने फिर से जवाब देना दे शुरू कर दिया है। सर यहाँ पे जो सही जवाब होना चाहिए हमारा बानस नदी के ऊपर, जो राजस्थान में बीसलपुर पड़ता है, ये बानस नदी तो राजस्थान से शुरू होती है, राजस्थान में ही खत्म होती है बानस नदी। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, इनमें से आपको बताना है इसमें से कौन से किले को सबसे बड़ा आवासीय किला माना जाता है? पूरे दुनिया का सबसे बड़ा ये इनहेबिटेड किला कौन सा है? बेटा इंपॉर्टेंट कितना क्वेश्चन है, सबसे बड़ा किला है पूरे इंडिया का, नहीं पूरे वर्ल्ड का। कुंभलगढ़ का है, मेहरगढ़ का है, रणथंभौर है, जैसलमेर का किला। जनता बोले सर यहाँ पे जो सही उत्तर होना चाहिए पूरे दुनिया का जो सबसे बड़ा आवासीय किला है उसका नाम है जैसलमेर का किला। बेटा जैसलमेर के ऊपर टिक करो, आगे बढ़ते चलते, रुकते नहीं है यहाँ पे। जो हमारे सभी प्लेनेट सूर्य के चारों चक्कर लगाते वो चक्र कैसा है? सर्कुलर है, रेक्टेंगुलर है, दैट वाज द एलोंगेटेड है या हाइपरबोलिक है? तो या यहाँ पे या इलेप्टिकल होना चाहिए, यहाँ पर इलेप्टिकल होना चाहिए। हिंदी में एक बार देख लेंगे सभी लोग। हाँ, तो केपलर ने नियम बताया था कि भैया जितने भी ग्रह हैं वो सूर्य के चारों तरफ दीर्घवृत्ताकार पथ पर चक्कर लगाते हैं और सूर्य इनके फोकस पर होता है। सही जवाब है हमारा तीन नंबर, इलेप्टिकल पाथ होना चाहिए, इलेप्टिकल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से चंद्रमा का सबसे ऊंचा बिंदु का नाम ठोकते चलो बेटा। चंद्रमा जो हमारा उपग्रह है इसमें सबसे ऊंचा पॉइंट कौन सा है? माउंट लेबनीस है, माउंट फोबोस है, माउंट एवेला है या इनमें से कोई नहीं? कुछ और लग रहा है वो भी ठोक लेते हैं। चंद्रमा का सबसे ऊंचा पॉइंट तो हमारे माउंट एवरेस्ट से भी ऊंचा। जनता बोले सर यहाँ पे जो सही जवाब होना चाहिए माउंट हमारा <laughs> माउंट हमारा लेबनीज, कई लोग बोल रहे हैं, तो यहाँ पर सही जवाब होना चाहिए हमारा Mount Lebanese is right answer. सबसे उच्चतम बिंदु तो यही है। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। छत्रपति शिवाजी टर्मिनस की स्थापना कब की गई थी? जो हमारा, जिसको पहले विक्टोरिया टर्मिनस बोलते थे, विक्टोरिया टर्मिनस बोलते थे, वीटी बोलते थे, इसकी स्थापना कब की गई? 1888 में, अठारह सौ नवासी में, अठारह सौ अस्सी में या अठारह सौ इक्यासी में? यहाँ पे जनता बोली है सर वीटी टर्मिनस की स्थापना जो हमारे देश का पहला ऐसा स्टेशन जिसको यूनेस्को ने अपना हेरिटेज बनाया था वो हमारा अठारह सौ अट्ठासी में, एट एक के आगे आठ तीन बार लगा दो, अठारह सौ अट्ठासी में हमारे छत्रपति शिवाजी टर्मिनस को बनाया गया था।
You guess. <coughs> अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर दक्षिण भारत को उत्तर भारत से कौन अलग करता है? बेटा ये हमारा उत्तर भारत है और ये हमारा दक्षिण भारत है, ये अलग करने वाला ये कौन है भाई साहब? हिमालय, वेस्टर्न घाट है, विंध्या है या सतपुड़ा है? बेटा जरा मैप में देखिए क्या होना चाहिए। भारत अगर आप देखेंगे तो ये हमारा नॉर्थ इंडिया है और ये हमारा साउथ इंडिया है। कौन है ये बीचों बीच? जनता बोलेगी सर मध्य प्रदेश में होना चाहिए, मध्य प्रदेश में होना चाहिए। जनता बोले सर हम खेल जाएंगे, यहाँ पे विंध्या माउंटेन के ऊपर खेल जाएंगे। विंध्या माउंटेन जितने लोग खेल रहे हैं उनका जवाब मुझे लगता है सही है। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, एशिया का सबसे बड़ा खेल संस्थान कौन सा? पूरे एशिया का सबसे बड़ा हमारा खेल संस्थान कौन सा है? Sports science of technology Pune में है बेटा, नेताजी सुभाष चंद्र इंस्टीट्यूट पटियाला में है, यहाँ पे inspire institute of sport Nagar Vijayanagar में है, या हमारा Lakshmibai national college of physical science है। क्या होना चाहिए दोस्तों? जवाब देते चलना है सभी लोगों को। <coughs> जनता बोले सर सही उत्तर होना चाहिए, मुझे भी लग रहा है इसका सही उत्तर होना चाहिए। That was the Netaji Subhash Chandra Bose institute Patiala. जिन्होंने यहाँ पर पटियाला की तरफ जा रहे हैं उनका जवाब मुझे ऐसा लगता है सही है। दोस्तों यहाँ पर चित्तौड़ किले में कौन सा मंदिर है जो बड़ा फेमस है? चित्तौड़ बेटा क्या किसकी? हमारे महाराणा प्रताप की राजधानी हुआ करती थी। यहाँ पर जो हमारा मंदिर फेमस उसका नाम बताना है। कुंभ श्याम मंदिर है, सतबीस देवी है, सदेश्वर देवी है या तुलजा भवानी का मंदिर है? जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया सर चित्तौड़गढ़ का किला राजस्थान में है और यहाँ का जो मंदिर बहुत फेमस है उसका नाम क्या है? तो ध्यान सतबीस देवरी का मंदिर, सतबीस देवरी का मंदिर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, ज्ञानपीठ पुरस्कार जो कि हमारे लिटरेचर के क्षेत्र में दिया जाता है, अठारह सौ उन्नीस सौ इकसठ में इसकी स्थापना किसने की थी? Indian Express, Times of India, Hindustan Times या द हिंदू? जनता ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया। गाइस यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ाओ, जोश नहीं दिख रहा है, जोश नहीं दिख रहा है, कैसे हम लोग क्वेश्चन करेंगे बेटा? 320 के ऊपर लेके चलते हैं। गाइस आप लोगों से रिक्वेस्ट है यहाँ पे कि आप सभी लोग इस आंकड़े को 320 के ऊपर लेके चलते हैं। जनता यहाँ पे बोले इसका सही जवाब होना चाहिए टाइम्स ऑफ इंडिया फैमिली ने ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना की और तब से ये हर साल उन्नीस सौ इकसठ से दिया जा रहा है। असम राइफल्स का बेटा हेडक्वार्टर कहाँ पे है? गाइस बहुत आसान क्वेश्चन है, असम राइफल्स का हेडक्वार्टर दिल्ली में, गुवाहाटी, शिलोंग या गंगटोक? क्या होना चाहिए बेटा? तरुण बोला है सर यहाँ पे जो सही जवाब होना चाहिए असम राइफल्स का हेडक्वार्टर अगर आप हमसे जानना चाहेंगे तो हम यहाँ पे जवाब देंगे बिल्कुल। यहाँ पे जनता बोले सर शिलोंग होना चाहिए, शिलोंग में हमारा असम राइफल का हेडक्वार्टर है, यह याद कर लो, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गुवाहाटी वाले बेटा गलत हो गए तो आप लोग। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, पहला दादा साहब फाल्के पुरस्कार कौन से साल में दिया गया था? पचास में, पैंसठ में, सड़सठ में या नाइनटीन सिक्सटी नाइन में? तो जल्दी से यहाँ पे जवाब देना है जितने भी बच्चे हैं। <coughs> यहाँ पे जनता बोली है सर दादा साहब फाल्के को हम लोग फादर ऑफ इंडियन सिनेमा बोलते हैं और सबसे पहला पुरस्कार बेटा ये दिया गया था हमारे यहाँ पर उन्नीस सौ उनहत्तर में देविका रानी को। हमने कई बार आपको ये बताया हुआ है, देविका रानी को सबसे पहले ये दिया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर में। बेटा याद कर लो बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है देविका रानी का नाम। विश्व का नवीनतम बलित पर्वत कौन सा बेटा? एकदम नया नया बना हुआ है, है ना। टेथिस सागर पहले था, अब ये पर्वत बन गया है। अरावली है, हिमालय, इंडीज है या विंध्या है? सभी बच्चों को जवाब देना है। जनता यहाँ पर जवाब देना शुरू कर दी है कि सर हम 320 के ऊपर आंकड़े को ले चल रहे हैं, 200 क्वेश्चन पूरे बनाने। यहाँ जनता बोले सर हिमालय को हम लोग बोलते हैं, पहले टेथिस सागर था, अब क्या बन गया? टेथिस सागर अब बन गया है हमारा हाँ, हिमालय के नाम से जाना जाता है। सबसे पुराना कौन सा? अरावली है। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन से नेता को हम लोग देश रत्न के नाम से जानते हैं? देश रत्न अजात शत्रु इनको बोलते हैं, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल, राजेंद्र प्रसाद हैं, या हमारे जवाहरलाल नेहरू हैं। बेटा ये हमारे देश में अजात शत्रु देश रत्न के नाम से जाने जाते हैं। देश के पहले भारत के राष्ट्रपति, भारत के पहले राष्ट्रपति के तौर पे भी हम इनको जानते हैं। बहुत बढ़िया बेटा, 300 के ऊपर हम लोग जा रहे हैं, बहुत बढ़िया। राजेंद्र प्रसाद जितने लोग बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है, देश के पहले राष्ट्रपति। यहाँ पर अगर पूछेंगे तो national institute of agriculture marketing, बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है। National institution of agriculture marketing कहाँ पे? दिल्ली, जयपुर, हिसार, भोपाल। ठोकते चलो बेटा, कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होना चाहिए जो ठोके नहीं इस क्वेश्चन को। यहाँ पे जनता बोले सर इसका जो हेडक्वार्टर है हमें जयपुर में लग रहा है, Jaipur is the right answer, pink city Jaipur में। जितने लोग ठोक रहे हैं उनका जवाब सही। देखिए कितनी सारी चीजें आपको पता चल रही है। इनमें से गंगा की सहायक नदी कौन सी नहीं है? कौन सी सहायक नदी नहीं है? नहीं के ऊपर फोकस कर लेते हैं, क्वेश्चन को बनाते हैं। यमुना, कोसी, इंद्रावती या सोन नदी। तो जनता बोलेगी सर <laughs> अगर हम यहाँ पर <laughs> देखेंगे तो हमारी यमुना नदी भी आके मिलती है, कोसी मिलती है, सोन भी मिलती है गंगा नदी में, लेकिन इंद्रावती जो है ये हमारे गोदावरी में जाके मिलती है। यहाँ पर तीन नंबर ठोक देंगे, तीन नंबर ठोकने के बाद आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है बेटा, यहाँ पर इनमें से कौन सी नदी को शोक के रूप में भी जानते हैं? बेटा ये हमारी शोक के रूप में, चाहे वो बंगाल का हो या बिहार का शोक हो, घाघरा नदी, काली नदी है, महानदी है, दामोदर है। ठोकते चलो बेटा। यहाँ जनता बोल रही है सर हमारे बिहार का शोक कोसी को बोलते हैं, बंगाल का शोक दामोदर को बोलते हैं। जनता बोले सर चार नंबर is right answer, चार नंबर वाले मुस्कुरा रहे। इंद्रावती बेटा गोदावरी की सहायक नदी है। अगला क्वेश्चन है, महाराणा कुंभा ने अपनी पत्नी <laughs> के लिए कौन से किले का निर्माण कराया था? That was a Kumbhalgarh fort है, चित्तौड़गढ़ है, मेहरगढ़ है या जालोर का किला है? बेटा ठोकते चलो, यहाँ पे क्या होना चाहिए? राणा कुंभा। <coughs> कीर्ति स्तंभ को बनाने वाले, जिन्होंने बनाया था कीर्ति स्तंभ को, उन्होंने ही हमारे इस किले को बनाया जिसका नाम है कुंभलगढ़ का किला। नाम से मिलता जुलता है कुंभलगढ़ का किला। ठोकते चलते बेटा, क्वेश्चन बहुत ईजी था, क्वेश्चन को याद कर लेना एक बार। <coughs> थाईलैंड की कैपिटल ठोकिए बेटा, थाईलैंड की कैपिटल क्या? बैंकॉक है, लोम है, दुसाम्बे या डोडोमा है। <coughs> तो बेटा अभी जो लोग शुरू से होंगे लोग बोलेंगे सर टोंगो जो है लोम, लोमो की कैपिटल, लोमो जो टोंगे की है, दुसाम्बे की कैपिटल हमारे तजाकिस्तान है, डोडोमा की तंजानिया है, तो बैंकॉक के ऊपर ठोक देते, आगे बढ़ते, बैंकॉक के यहाँ पे सही जवाब है। संगाई उत्सव बेटा कौन से राज्य में होता है? अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर। बेटा कितने लोग चाहते हैं कि क्लासेस रेगुलर चले, कितने लोग चाहते हैं कि एसएससी की क्लासेस रेगुलर चले? यहाँ पर ऐसे ही हमारे जो हैं अप्रैल में एग्जाम होने वाले हैं, लेकिन बेटा क्लासेस इसी तरीके से आपको रिवीजन करना और इसकी पीडीएफ लेने के लिए आप लोगों का पूरा सहयोग चाहिए। सहयोग आप लोग करेंगे तो क्लासेस यहाँ पे कराएंगे, पूरा का पूरा पीडीएफ देंगे और उसके बाद से आप लोगों का एग्जाम में करंट अफेयर्स में तो मदद कर ही रहे हैं, आप लोगों को स्टैटिक और बाकी के टॉपिक में ही मदद करेंगे, लेकिन सपोर्ट चाहिए। जल्दी से यहाँ पर मैं चाहता हूँ 320 का आंकड़ा टच हो जाए, सुबह से बोल रहा हूँ गाइज, अब यहाँ पे आप लोगों को करना पड़ेगा। जितने भी नए बच्चे आए हैं आपकी जिम्मेदारी है, एनटीपीसी टीयर 2 का एग्जाम दे रहा हूँ या हमारे ग्रुप डी का एग्जाम देना हो, सभी बच्चों को यहाँ पर पार्टिसिपेट करना है। देखो भैया यहाँ पे सपोर्ट करोगे तो ही मजा आएगा, टीचर को भी मजा आता है पढ़ाने में, तुमको भी पढ़ने में मजा आता है। गलत बोले तो बता देना भाई एक बार।
है गलत बोल रहे हैं भाई, बताइएगा सभी लोग। यहाँ पे जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए मणिपुर में संगाई का महोत्सव, और यहीं पर जगोई फेस्टिवल भी होता है। कौन सा? जगोई का त्योहार भी यहीं पर ही होता है। चलिए आगे तो चलते अगला क्वेश्चन ठोकते हैं। सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा पिंड कौन था? सूर्य है, पृथ्वी है, बृहस्पति है या शनि ग्रह है? हमने क्वेश्चन पूछा सूर्य का, सौर मंडल का सबसे बड़ा दूसरा पिंड कौन सा? बढ़िया क्वेश्चन है बेटा। <clears throat> यहाँ पर जनता बोली है बिल्कुल, यहाँ पे जनता बोली है हाँ। अभी कुमार बोला सर मेरा आज ये पहला क्लास है, मैं अब यहाँ पे रेगुलर पढ़ूंगा। अनिल बोल रहा है सर मैं यहाँ पर कई दिनों से आ रहा हूँ, अब ये क्लासेस मेरे को लिए बहुत बेनिफिशियल होने लगी हैं, पहले मेरे नंबर बहुत कम आते थे, अब मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। सर आपकी पीडीएफ कहीं से मिलती नहीं। बेटा अमित बिल्कुल गलत बात है, आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन ही नहीं किए हुए अभी तक, वहाँ पे ज्वाइन करिए, लिंक आपको मैं क्लास के अंत में दूंगा, पीडीएफ आपको मिल जाएगी। फिर दोस्त अंसारी बताया सर मेरे पास तो पीडीएफ का पूरा बंच हो गया है और मैं पीडीएफ का रिवीजन रेगुलर बेसिस पे करता हूँ, मेरा जीए काफ़ी अच्छा हो चुका है। सर ये क्लासेस एसएससी तक ऐसे ही कंटिन्यू करिए, हम आपके साथ सपोर्ट करेंगे। अभी सर हम सारे के सारे बच्चे जो है ये प्रश्नों को लगा करके उनका पूरा रिवीजन हो रहा है, अपने कमजोर पॉइंट पता कर ले रहे हैं। ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत बढ़िया। यहाँ जनता बोले सर सबसे बड़ा दूसरा पिंड बेटा क्या होना चाहिए? शनि होना चाहिए। शनि इज राइट आंसर. सबसे बड़ा ये पहले नंबर पे, तो ये गलत हो गया बेटा, दूसरे नंबर पे ये गलत है, यहाँ पे शनि इज राइट आंसर. अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा? मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे देखने को मिलेगा? राजस्थान है, गुजरात है, असम है, पंजाब है, क्या होना चाहिए? सर आज पहली बार क्लास ले रहा हूँ। जय वर्मा भी पहली बार क्लास ले रहा है, बहुत बढ़िया जय। आप ने आपको क्लास अगर अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब ठोक लेना जरूर, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो का लिंक तुमको मिलता रहेगा। जनता बोलेगी sir Assam, Assam is right answer. Manas जो पार्क है ये हमारा असम में आपको देखने को मिलेगा, असम इज राइट आंसर. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, राजस्थान का जिब्राल्टर किसको बोलते हैं? आमेर का किला, तारागढ़ का, कुंभलगढ़ का, चित्तौड़गढ़ का। यहाँ पर हमने क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है <coughs> कि सर राजस्थान का जिब्राल्टर किसको बोलते हैं? जनता थोड़ा सा सपोर्ट दिखाइए बेटा, बारह बजे तक क्लास कैसे चलेगी सर? सिर्फ यहाँ जनता बोले सर तारागढ़ का किला जो है, यहाँ पर तारागढ़ का किला को जिब्राल्टर का किला भी बोलते हैं। अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कहाँ पर है? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का हेडक्वार्टर मेलबर्न में, दुबई, नई दिल्ली या लंदन में? क्या होना चाहिए बेटा यहाँ पे सही जवाब? या जल्दी से जनता जवाब देगी, आगे बढ़ते चलते, रुकना नहीं है, देखो रुकना मना है, पहले मैंने बोला है रुकना यहाँ पर स्टॉप लेना एकदम मना है। तो भाई यहाँ पे सर ने बताया था कि 1909 में हमारा ये बना था आईसीसी और इसका हेडक्वार्टर दुबई में आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, आल्पस पर्वत बेटा किस प्रकार का पर्वत है? ज्वालामुखी वलित है, अवशिष्ट है, भ्रंश है। बेटा आल्पस पर्वत कहाँ किस प्रकार का पर्वत है? तो यहाँ पे जनता बोले सर इतने बढ़िया तरीके के क्वेश्चन किया जा रहा है, बच्चे जो है वो टिक करके अगर बैटिंग करेंगे तो उनका जरूर नंबर बढ़ेगा, टिक करके बैटिंग करने वालों का नंबर बढ़ेगा। जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए, ये हमारा फोल्ड माउंटेन है, ये कहाँ पर? यूरोप में आपको देखने को मिलेगा। कहाँ पर? यूरोप में देखने को मिलेगा। इनमें से कौन सी झील तमिलनाडु में आपको देखने को मिलेगी? तमिलनाडु में पुल्लीकट है, चिल्का है, बेमनाड़ है या हमारी That was the Chemarmatalam झील है। जनता बोले कि सर आपने इन सारी झीलों के बारे में बहुत विस्तृत से जानकारी हमको दी है। पुल्लीकट झील आंध्र प्रदेश में बेटा, चिल्का झील उड़ीसा में आपने बताई थी। हमारा जो वेम्बनाड झील है ये हमारी कहाँ पर है? हमारे केरला में। तो बच्चा ऑप्शन नंबर चौथा, ये कहाँ पर है बेटा? केरला में है। तो बेटा चार नंबर ऑप्शन ठोक करके आगे बढ़ लेते हैं। इनमें से कौन सा ब्लैक पर्वत का उदाहरण है? That was the Boseges है, ब्लैक फॉरेस्ट है, निवेदा है या आपका ये सभी के सभी है। ब्लॉक पर्वत का मतलब होता है जब हमारा कोई भी महाद्वीप नीचे दब जाता है, एक पर्वत का निर्माण होता है। क्या होना चाहिए? जनता बोले इसका सही उत्तर होना चाहिए, मुझे भी लगा इसका सही जवाब होना चाहिए। एक दो तीन, तीनों हमको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, बेटा ये कहाँ पर है? ये यूनेस्को ने भी अपना हेरिटेज बनाया हुआ है, कहाँ पर है? पंजाब, उत्तराखंड में, असम में, हिमाचल में। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क की बात कर रहे हैं सर। जनता बोले सर टेलीग्राम का लिंक हम आपको यहीं चैट, यहीं पे चैट बॉक्स में आपके देंगे अंत में। पहले क्वेश्चन बना लेते हैं सारे, पढ़ाई के ऊपर ध्यान दो बेटा, पढ़ाई करोगे तभी तो सिलेक्शन होगा। फिर आपको पीडीएफ के लिए हम टेलीग्राम का लिंक अंत में देंगे। जनता बोले सर हिमाचल प्रदेश ठोकिए, सही जवाब है। ग्रेट हिमालय, यहाँ पर हमारा आ, <coughs> जो हमारा हिमालयन लियोपार्ड है वो यहाँ पे बहुत पाया जाता है। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। यहाँ पे हमारा ड्राई फॉरेस्ट रिसर्च कहाँ पे है? <coughs> Jaisalmer, Jodhpur, Barmer, Bikaner. Dry forest research centre कहाँ पे है? जनता बोले जहाँ पे सबसे ज्यादा गर्मी पड़ती होगी, लगातार गर्मी पड़ती होगी, वहीं पे ठुका होना चाहिए। जनता बोले सर सही उत्तर होना चाहिए, मुझे भी लग रहा है इसका सही जवाब होना चाहिए जोधपुर। जितने लोग यहाँ पर जोधपुर बोल रहे हैं उन बच्चों को यहाँ पे नंबर मिलने वाला है। तो हमारा शुष्क वन अनुसंधान जोधपुर में आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन क्या बेटा, यहाँ पे नथुला और जेपला बेटा किसमें आपको देखने को मिलेंगे? यहाँ पे हिमाद्री में, हिमालय में, अरावली में या विंध्या माउंटेन में? सर ने क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है, नथुला और जेपला पास आपको किस पर्वत श्रृंखला में देखने को मिलेंगे? जनता बोले सर नथुला और जेपला की अगर आप बात करेंगे तो नाथूलाल जेल में गया, ये दोनों सिक्किम में है और सिक्किम के हिमालय का हिस्सा है। बेटा दो नंबर जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उन सभी बच्चों का सही है। अगला क्वेश्चन क्या है, हमारा वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे 21 फरवरी को, 21 जनवरी को, मार्च 21 को या अप्रैल 21 को? जितने बच्चे यहाँ पर जवाब देंगे देखते हैं कितने लोगों को यहाँ पे एकदम सही जवाब पता है। जनता बोले सर वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे की अगर आप बात करेंगे तो ये हमारा 21 मार्च को सेलिब्रेट होता है। जितने लोग तीन नंबर जवाब दे रहे हैं मुझे लगता है उनका जवाब बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन में आते हैं, दक्षिण कोरिया की मुद्रा क्या है? बड़ा लोग शुरू से वीडियो देख रहे होंगे उनको पता होगा कि सर ने कोरिया की मुद्रा यहाँ पे बताई थी। येन है, टका है, यूरो है या वॉन है? जल्दी बताना बेटा क्या होना चाहिए। <coughs> जनता बोले सर येन जो है ये जापान की मुद्रा है, जितने लोग जापान बोल रहे थे वो येन की मुद्रा है। टका जो है बांग्लादेश की मुद्रा है। यूरो बेटा यूरोपियन कंट्री के, वॉन जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। One is the correct answer, one is right answer. अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, भूमध्य रेखा कहां से नहीं गुजरती है? That was the Ecuador है, कांगो है, किरबाती है या मरिटीनिया है। गाइस हमारी जो भूमध्य रेखा है इक्वेटर पृथ्वी के बीचों बीच से जाती है और सबसे ज्यादा अफ्रीकन कंट्रीज को क्रॉस करती है। तो यहाँ पर जिससे नहीं गुजरती है बेटा उसका नाम आपको लोग याद कर लेना है मैरिटीनिया। मैरिटीनिया से ये गुजरती नहीं है, बाकी के तीनों देशों से गुजर रही है। बड़ा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन क्या है, इनमें से जम्मू को कश्मीर से कौन जोड़ता है? बेटा मैंने कई बार बात की है, जम्मू को कश्मीर से जोड़ता है बेटा ये पास, और यहीं पर हमको जवाहर सुरंग भी देखने को मिलती है। जवाहर सुरंग बोमडिल्ला है, जेपला पास है, दीफू है या हमारा बनिहाल पास है। बेटा जवाहर सुरंग भी यहीं पे देखने को मिलेगी। <coughs> जनता यहाँ पे बोली है सर जम्मू को कश्मीर से जोड़ने वाला जो दर्रा है, बहुत बढ़िया जनता यहाँ पे बोली है, जनता का लग रहा है सही जवाब होना चाहिए बनिहाल दर्रा, बनिहाल इज राइट आंसर। चार नंबर वाले जितने भी मुस्कुराइए, जवाब सही है आपका। उस खिलाड़ी का नाम बताइए जिसको प्याली एक्सप्रेस के नाम से जानते हैं, प्योली एक्सप्रेस के नाम से जिस खिलाड़ी को जानते हैं, नाम बताते चलिए, आगे बढ़ते चलिए। जनता बोले सर सही उत्तर होना चाहिए प्याली एक्सप्रेस के नाम से हम लोग पीटी उषा को जानते हैं, जिन्होंने हमारे एथलीट के क्षेत्र में बहुत बढ़िया हमको एक नाम दिया, हमारे देश को एक अलग ऊंचाइयां दी। Athlete is right answer. Neptune के अलावा किस ग्रह को हम लोग नीले ग्रह के नाम से जानते हैं? नेपच्यून तो है ही बेटा एक हमारा नीला ग्रह, इसके अलावा और कौन सा नीला हो सकता है? <laughs> तो अर्थ है, मंगल है, प्लूटो है, बृहस्पति है। तो गाइस ब्लू प्लेनेट कौन सा है? तो यहाँ पे जनता बोलेगी सर जहाँ पे ब्लू है पानी पानी पानी, बेटा इकहत्तर परसेंट यहाँ पे पानी पाया जाएगा, उसी को तो बोलेंगे ब्लू, है ना, उसी को बोलेंगे ब्लू। मंगल को थोड़ी ना बोल देंगे, तो लाल है बेटा। यहाँ पे पृथ्वी इज राइट आंसर, पृथ्वी जहाँ पे जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उन सभी लोगों को सलाम देना चाहेगा, सही जवाब है। विश्व जनसंख्या दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? ग्यारह को, ग्यारह अगस्त को, ग्यारह जुलाई को, तेरह अगस्त को, पंद्रह जुलाई को। शानदार क्वेश्चन है बेटा। हमने क्या पूछा? विश्व जनसंख्या दिवस। बेटा देखिए याद रखिएगा, हमने कई बार याद करने की ट्रिक बताई है, एक और एक ग्यारह, <laughs> एक और एक क्या होता है बेटा? ग्यारह होता है। और याद रखिएगा ग्यारह जुलाई को यह ठोका जाता है हमारा विश्व जनसंख्या दिवस। जितने लोग बोल रहे हैं सर होना चाहिए दो नंबर, उन बच्चों का नंबर मिलने वाला है। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, आई ए टी ए का मुख्यालय कहाँ पर है? आई ए टी ए का मुख्यालय कहाँ पर है? मॉन्ट्रियल, हवाना, हवाई या इनमें से कोई नहीं। जनता यहाँ पे हेडक्वार्टर जरूर पूछे जाएंगे, पिछली बार भी पूछे जा रहे थे, आपको याद करके जाना है। तो International Air Transport Association, International Air Transport Association. Guys maritime मतलब समुद्री संगठन का हेडक्वार्टर लंदन में है और एयर ट्रांसपोर्ट का जो हेडक्वार्टर है कनाडा के मॉन्ट्रियल में। कहाँ बेटा? कनाडा के मॉन्ट्रियल में। क्या इसका फुल फॉर्म है? International air transport association. अगला क्वेश्चन बेटा, यहाँ पर अगर आप दो बीस पर क्लास नहीं करते हैं, रोज करिए, आज नहीं होगी, मंडे से फ्राइडे तक चलती है, शानदार क्लास है। एसएससी बैच थ्री बेटा ज्वाइन कर लीजिए, लाइव क्लासेस आपके बेसिक को मजबूत करने के लिए, प्रैक्टिस क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए, टेस्ट आपके इन्वायरमेंट को देने के लिए, और ये testbook ये पास जो है P A N K J C, ये आपको डिस्काउंट देने के लिए। तो ये आप परचेज करने जाइए, ये कूपन कोड है, पंकज चौबे सर का नाम है, तो पंकज और सी लगाइए और ये पास का फायदा उठाइए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एम्स्टर्डम की बेटा कैपिटल कहाँ पे ठुकी हुई है? एम्स्टर्डम किसकी कैपिटल है? यूएई की है, नीदरलैंड की, साउथ कोरिया की, इटली की है। बढ़िया क्वेश्चन है। <clears throat> यहाँ पे जनता बोलिए सर एम्स्टर्डम की अगर आप बात करेंगे तो ये हमारा नीदरलैंड की कैपिटल के रूप में आप इसको देख सकते हैं, है ना, नॉर्थ सी के पास में आपका बसा हुआ है। यूएई की कैपिटल क्या बेटा? आपने बताया था सर यूएई की कैपिटल क्या है <coughs> बताइए, <coughs> जहाँ पे हमारा आईपीएल हो रहा था, <coughs> अबू धाबी। सियोल जो है यहाँ पे कैपिटल है। इटली की कैपिटल बेटा रोम है। इटली कैपिटल क्या है? रोम। रोम मेरे भा Rome is right answer. Rome, Rome में श्री राम बसे है, ऐसा एक गाना भी है ना। अगला क्वेश्चन बना लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, यूनेस्को ने अभी तक भारत में कितनी धरोहरों को अपनी जगह बना ली है? छत्तीस, अड़तीस, चालीस, इकतालीस। जल्दी से जनता जवाब देगी, कितनी हमारी ऐसी जगह है जिसको हमारे यूनेस्को ने मान्यता दी है।
तो गाइज यहाँ पर जनता बोल रही है सर आपने बताया था कि हमारे यहाँ पर लेटेस्ट चालीसवीं जो जगह बनी हुई है जिसको हम लोग बोलते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का धौलावीरा, जिसको यूनेस्को ने अपने हेरिटेज साइट में जगह दे दी है, हेरिटेज साइट में जगह दी है। तो यहाँ पर जनता बोल रही है सर सही उत्तर होना चाहिए चालीस, ठीक है, चालीस साइट हो चुकी है टोटल। तरुण चालीस बेटा। अगला क्वेश्चन, यहाँ पर इनमें से कौन सी हमारा जो दर्रा है जो द्रास घाटी को कश्मीर से अलग करता है? जो जिला पास है, अघिल पास है, कारा टैग है या बुर्जिल पास है, कश्मीर को द्रास से अलग करता है। तो यहाँ पर आदर्श बोल रहा है, अदिति, देन उसके बाद से मनीषा, पूजा, दीप, अरिजीत का मानना है, चरणजीत कुमार का मानना है कि सर जोजिला पास होना चाहिए या जोजिला पास आपके कश्मीर को, मैं कश्मीर में तू कन्याकुमारी, कश्मीर को हमारे द्रास से या लद्दाख को कश्मीर से भी अलग करता है। ठीक है भाई, क्लियर हो रहा है कि नहीं क्लियर हो रहा है? दोस्तों एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, आप सभी जितने भी यहाँ पर तीन सौ के करीब बच्चे हैं उन लोगों को ये बताना चाहूँगा। कल संडे के दिन वागीसा जनवरी महीने के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आपके कराए जाएंगे प्रातःकाल छः बजे। तो गाइस जो लोग सुबह आते ही हैं, साढ़े चार सौ के करीब बच्चे, वो तो भाई उन लोगों को तो अनुरोध नहीं करना है, वो लोग तो बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं। जिन लोगों ने भी अभी तक छूट गया है, जिन लोगों ने जनवरी महीने का छोड़ दिया है या जिन लोगों ने पढ़ लिया है, तो उसका रिवीजन करेंगे। ठीक है, एक एक क्वेश्चन का रिवीजन करेंगे, जनवरी में क्या क्या हमारे अपॉइंटमेंट हुए, कितने भी जो है वो हमारे बुक्स लिखी गई, कितने हमारे स्कीमें आई, सारी चीज़ों का रिवीजन हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं। ये क्लास अभी आधे घंटे और चलेगी, तो कृपया यहाँ पर आप लोग टिक करके बैटिंग करिए। टिक करके बैटिंग करेंगे तभी तो सर को भी मजा आएगा। देखिए गाइस, यहाँ पर आपका जो जो नंबर होता है, जोश होता है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टीचर का नंबर या जोश होता है। तो टिक करके बैटिंग करना, टिक करके वीडियो देखना बहुत जरूरी होता है। आप सभी लोगों को बाय नहीं करने की जरूरत है। सौरभ, अभी यहाँ पे सिर्फ अनाउंसमेंट था, अभी भैया अभी हम लोगों ने सौ क्वेश्चन बनाए हैं, सौ क्वेश्चन और ठोकते हैं। किया जाए बेटा, एक बार सभी लोग बोलेंगे ये दिल मांगे मोर की नहीं कि रुक जाया जाए। जल्दी से एक बार सभी लोग जोश के साथ अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पीडीएफ बेटा मिलेगा, हम अपना टेलीग्राम का लिंक देंगे, लेकिन उनको देंगे जो पूरा वीडियो अंत तक देखेंगे। तो रुक के अभी भी देखो, क्वेश्चन बनाओ हमारे संग बैठ के, फिर टेलीग्राम में करना। सर मेरा एप्लीकेशन पर प्रॉब्लम हो रहा है बहुत, इसलिए क्लास नहीं कर पा रही हूँ और ना ही, ठीक है अभी प्रिया मैं आपकी अभी प्रॉब्लम सॉल्व कराता हूँ, कंप्यूटर जैसे बात करता हूँ, तुम्हारी प्रॉब्लम में क्या, तुम्हारे ऐप में क्या प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है ना, मैं अभी तुम्हारी बात कराता हूँ, ठीक है, चलिए ठीक है। तो यहाँ पर यूनेस्को की विरासत के में रानी की बाव बेटा कि कहाँ पे देखने को मिलेगी, सौ रुपए की नोट के ऊपर रानी की बाव देखने को मिलेगी। गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, कर्नाटक, कहाँ पे देखने को मिलेगी?
ये दिल मांगे मोर। श्वेता जानते हो आ, इस जो वाले जो हफ्ते में है ना, ये साढ़े दस बजे वाली क्लास में बच्चे थोड़े कम दिखाई दिए, नहीं तो यहाँ पे चार सौ पाँच सौ बच्चे आते हैं। तो हमने पता किया, हमने कहा यार ऐसा क्यों हो रहा है कि बच्चे जो है आज कम दिखाई दे रहे हैं। तो ये बच-, तो हमने जब पता लगाया तो दो चार बच्चे जो क्लास में आते थे हमने उनको जो है वो सर्विलांस पे डाला। तो पता चला कि एक लड़का जो है वो लेके जा रहा था परसों के दिन टेडी बियर, इतना बड़ा वाला भालू खरीद के लेके जा रहा था। भालू देखिए ना, लोगों घर में होता है, हमारी बेटी के पास भी है टेडी बियर। फिर उसके बाद से एक दिन देखे तो चॉकलेट लेके जा रहे थे चार लड़के। तो हमने फिर पता लगाया क्या ऐसा चल रहा है, तो कह रहे भैया ये वैलेंटाइन डे वीक चल रहा है, लड़के सब जो है जितने भी लड़कियों को पसंद करे थे या लड़कियां भी लड़कों को जो पसंद की थी वो सब आजकल जो है वो पता नहीं कौन कौन सा डे होता है, सात गो दिन, सात गो दिन ये पहले से लेकर के अंतिम चौदह तारीख तक अलग अलग प्रकार के दिन मनाए जाते हैं। पहले जो होता है पता नहीं कौन सा डे होता है, फिर कौन सा डे होता है, फिर कौन सा डे होता है। इस सब डे में कुछ ना कुछ प्रतिक्रियाएं होती हैं। आज एक लड़का बता रहा था आज भी कोनो डे है, कल भी कोनो डे है, अब फिर आ जाता है चौदह तारीख को वैलेंटाइन डे। बस वैलेंटाइन डे जिंदगी बर्बाद, खत्म, टाटा बाय बाय। जिस दिन वैलेंटाइन डे हो गया उसके बाद से जिंदगी, हाँ। तो भैया ये सारी चीजें हैं, पूरा इंजॉयमेंट में है। लड़के कह रहे हैं सर अभी नहीं करेंगे तो कब करेंगे, हैं? जवानी किस काम की जिस जवानी में रवानी ना हो, हैं? तो जवानी और रवानी में यहाँ पे अभी चल रहा है। लेकिन भैया याद कर लो, वो जवानी उस काम की बेकार है जिस जवानी में तुमको तुम्हारा करियर का जो मुकाम है वो ना मिले। अबे करियर में कुछ हासिल ही नहीं कर पा रहे हो, बैठे हुए ढपली बजा रहे हो, चॉकलेट जो है पापा के पैसे से खरीद रहे हो, हैं, दीदी के पर्स से जो है वो निकाल करके टेडी बियर खरीद रहे हो। बाहर टेडी बियर। <clears throat> सर मेरा तो रोज एसएससी डे है, बहुत बढ़िया, ये चीज चाहिए। नहीं जो लोग यहाँ पर आए उनकी नहीं बात कर रहे, दो चार को लड़के जो आजकल नहीं दिखाई दे रहे क्लास में उनकी बात कर रहे हैं। वो सब जो है आजकल यही टेडी बियर और पता नहीं काका लेके घूम रहे थे सब। अरे यार हम तो चॉकलेट का प्राइस सुन के परसों के दिन एकदम हैरान हो गए। डेढ़ सौ रुपए की चॉकलेट, बताइए, डेढ़ सौ रुपए की चॉकलेट बताइए। हाँ हम लोग के <laughs> जमाने में डेढ़ सौ रुपए की आठ आने की एगो चॉकलेट आती थी। आठ आना तुम लोग जानते ही नहीं, पचास पैसा जिसको बोलते हैं, आजकल चलता नहीं है, आजकल डेढ़ सौ रुपए। तो रानी की वाव की बात कर लेते हैं। तो रानी की वाव बेटा सौ रुपए में देखने को मिलती है, सौ रुपए की नोट के पीछे। उतने में आजकल चॉकलेट भी नहीं आती, एक लड़का बता रहा था। ये जो मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट है गुजरात का, वहां पे आपको देखने को मिलेगी। कहाँ पर? <coughs> मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगी। तो मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट में आपकी रानी की बाव है। अगला क्वेश्चन है, राजघाट डैम जो है ये कौन सी नदी के ऊपर बना हुआ है? बेटा ये बिहार, <clears throat> हाँ आ गए बेटा, नेक्स्ट कर लिए, कर दिए भाई साहब। तो देव प्रजापति बोले सर एसएससी फ्रेशर के लिए कितना स्कॉलरशिप मिलेगा? यार बत्तीस सौ रुपए का बैच है यार, तुम्हारे साल भर का किराया होता है ऑफलाइन सेंटर का, उतना ले डालो यार बत्तीस रुपए में, पंकज सी कूपन कोड लगाओ।
यहाँ जनता बोले सर 170 की, भैया बस कर भैया, काहे के लिए तुम हमारा एक दिन की सैलरी तुम हमारे लिए ले रहे हो। बेतवा नदी के किनारे राजघाट डैम बना हुआ है। राजघाट डैम बेटा बेतवा नदी के ऊपर बना हुआ है। सांची के स्तूप बेटा दो सौ रुपए की नोट के ऊपर होता है। इसको कब यूनेस्को ने अपना हेरिटेज साइट बनाया था? बेटा आधे घंटे क्लास बनी हुई है, बची हुई है, थोड़ा सा शोर मचा दो यार, तीन सौ के ऊपर चलते हैं। उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ सत्तासी। सांची के स्तूप को यूनेस्को ने कब अपना हेरिटेज साइट बनाया था? <clears throat> तो यहाँ पर जनता बोली है सर, अकील बोला है सर यहाँ पे जो सही जवाब है सांची का स्तूप अशोक ने बनवाया। बौद्ध धर्म के जो हमारे आ, बोल सकते हैं अवशेष है वो यहाँ पर रखे गए और इसको यूनेस्को ने अपना हेरिटेज साइट बनाया था उन्नीस सौ नब्बे में। उन्नीस सौ नब्बे में इसको अपना हेरिटेज साइट बनाया और दो सौ रुपए की नोट के पीछे है। भारत के उन पड़ोसियों में से कौन सा एकमात्र देश है जो मुद्रा के रूप में रुपए का प्रयोग नहीं, मतलब रूपी करेंसी नहीं चलती यहाँ पे, कोई और करेंसी चलती है। पाकिस्तान है, श्रीलंका है, नेपाल है, बांग्लादेश है। क्या होना चाहिए? रूपी नहीं चलती है। देखिए कितने लोगों को पता है यार। देखो चार चौदह पंद्रह लड़के का मैं तीन सौ नंबर अच्छा लगता है ना, तीन सौ, थ्री हंड्रेड, स्पार्टन थ्री हंड्रेड। जल्दी से यहाँ पे यार जो लोग नए हैं थोड़ा खींच दो तुम लोग यार आंकड़े को। बांग्लादेश टका, जितने लोग यहाँ पे टका बोल रहे हैं उनका जवाब सही है। चार लड़के कह रहे हैं चलो भगो इधर से। लॉन्गेस्ट चेन ऑफ माउंटेन, इनमें से सबसे लंबी माउंटेन चेन कौन सी है? ग्यारह अलग अलग कंट्रीज से बेटा ये गुजरती है। रॉकी है, एंडीज है, आल्पस है, हिमालयन है। क्या होना चाहिए बेटा? चार लड़कों की कमी है। जनता बोले सर पूरे हमारे वर्ल्ड की सबसे लंबी माउंटेन चेन और दूसरी सबसे ऊंची, सेकंड नंबर पे सबसे हाईएस्ट है वह एंडीज पर्वत। कौन सी बेटा? एंडीज पर्वत है बेटा। इसका जो सबसे ऊंचा पॉइंट है वो पूरे वर्ल्ड में एवरेस्ट के बाद दूसरे नंबर पे आता है, जिसका नाम है एकांकागुआ। क्या नाम है? एकांकागुआ। ये सबसे ऊंचा पॉइंट है एंडीज का और सबसे लंबी, लंबाई में तो सबसे लंबी है ही। तो एंडीज की तरफ जाते हैं बेटा, नंबर लेके जाते हैं। नहीं बेटा रॉकी नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है भारत की सबसे छोटी नदी कौन सी है? बेटा ये राजस्थान में बैठती है, बहुत ही कम फोर्टी फोर या फोर्टी एट के अराउंड इसकी जो लेंथ है। राजस्थान की नदी है, काफी छोटी सी है। जनता बोल रही है सर ये अलवर की पहाड़ियों से निकलती है, इसीलिए इसका नाम हमने रख दिया। बिल्कुल मिसबा बोल रहा है सर सही जवाब होना चाहिए। अरवरी नदी की तरफ जाइए, सबसे छोटी नदी है, बहुत छोटी सी नदी है। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, इटाई इटाई नाम का रोग बेटा किसकी कमी से होता है? मरकरी है, कैडमियम है, आर्सेनिक है या नाइट्रेट है? इटाई इटाई की बात सर जी कर रहे हैं यहाँ पे। <coughs> तो यहाँ पे जनता बोले सर इटाई इटाई की बात करेंगे तो ये हमारे कैडमियम से होने वाली बीमारी है बेटा। ये हमारे वाटर पोल्यूशन, कैडमियम जब पानी में चला जाता है तो ये बीमारी होती है। मरकरी भी बेटा मीना माटा नाम की बीमारी फैलाती है। मीना माटा, मीना माटा बेटा क्या है? मरकरी से होने वाली बीमारी है। आर्सेनिक से बेटा कैंसर होता है। ओमान की बेटा राजधानी क्या है? सॉरी मुद्रा क्या है? रिगिट है, दिरहम है, ओमानी रियाल है या ओमानी रुपया है? बेटा ओमान जो है इसकी कैपिटल है मस्कट। क्या बेटा मस्कट है। खूब सारा यहाँ पर पेट्रोलियम है, बहुत बढ़िया यहाँ की, यहाँ पे इकोनॉमी बहुत बढ़िया चलती है और यहाँ की जो करेंसी है वो है हमारी Omani riyal. Riyal is right answer.
<coughs> पांच दिन से आपका टेलीग्राम खोज रहा हूँ, नहीं मिल रहा है सर, क्यों आपको हम, हमको जो है यहाँ पे टेलीग्राम लिंक नहीं देते हो? बेटा अभी देंगे, मिलेगा तुम्हें टेलीग्राम चैनल, क्यों नहीं मिलेगा, रुको अभी तुम्हें देता हूँ यार, अब भी यार दूंगा। ये लड़का पांच दिन से परेशान है और मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़ पा रहा है, ऐसा नहीं हो सकता यार, मैं तुमको अब भी देता हूँ यार, तुम्हारे बेटा अब भी तुम्हारी जो है हमारी खोज का अंत करता हूँ। चलिए भैया इसके खोज का अंत हो चुका है, ये टेलीग्राम चैनल का लिंक हमने इसको दे दिया है। इनमें से कौन सी नदी तेलंगाना की सबसे लंबी नदी बा? सबसे तेलंगाना की सबसे लंबी नदी कौन सी? गंगा है, यमुना है, कृष्णा है या गोदावरी नदी है? तेलंगाना बेटा जो कि हमारा 2014 में किससे अलग हुआ था बेटा, नौ बच्चे अगर जुड़ जाएंगे। एनसीईआरटी क्लास सर जी साइंस का विष्णु पहले ये ये कर लेते स्टैटिक, इसमें कम से कम साढ़े तीन सौ चार सौ बच्चा आ जाता तो हम आगे तुम्हारी बात सोचते। जल्दी से बेटा तीन सौ बच्चा ठोक लेते। जनता बोलेगा सर गोदावरी नदी बेटा नासिक से देखो ये कहाँ से निकलती है, नासिक की त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ियों से निकल रही है, बंगाल की खाड़ी में जा रही है बेटा। ये तेलंगाना का हिस्सा यहाँ पर कवर कर रही है, पूरे इंडिया की सबसे बड़ी दूसरी नदी है, चार सौ तिरसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है, त्र्यंबकेश्वर से निकलती बंगाल की खाड़ी में जाती है बेटा। इसकी सहायक नदी इंद्रावती है, बेनगंगा है, पेनगंगा है, ये सब इसकी सहायक नदी है। अगला क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश में कौन सी झील नहीं है? That was Chandratal है, खजियार झील है, नैनीताल है, सूरज ताल है। बेटा ये हमारे हिमाचल प्रदेश में नहीं है, ये उत्तराखंड में है बेटा। बहुत शानदार जगह है, जल्दी से बताइए। तो तालों में ताल, तालों में ताल, नैनीताल, बाकी सब तलैया बेटा। सब क्या है, एक गाना है बेटा एक। यहाँ पे जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए नैनीताल, जितने लोग नैनीताल ठोक रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। यहाँ पे आपको बताएं पश्चिम में बहने वाली नदी नहीं है, ये पूरब में जाती है और बंगाल की खाड़ी में मिलने वाली नदी में मिल जाती है। बैतरणी नदी है, साबरमती है, काली नदी है या धंधर नदी है। बेटा दिमाग लगाइए, छोटी नदी है और ऐसा ही क्वेश्चन हमारे पीछे वाले सेटों में पूछा जाता है। जब एसएससी के शुरू वाले क्वेश्चन होते सेट होते वहाँ इजी क्वेश्चन, और जैसे जैसे हमारा माहौल गर्म होता है क्वेश्चन कठिन हो जाते हैं। तो बेटा उड़ीसा में महानदी में जाकर के ये समाहित हो जाती है, उड़ीसा में महानदी में जाकर समाहित होती है। इस नदी का नाम है बैतरणी नदी। बेटा बैतरणी जितने लोग ठोक रहे हैं जवाब उनको मिल जाएगा, एक number is right answer. Sir मुझे आपका टेलीग्राम लिंक दे दीजिए प्लीज। यहाँ पर ये देखो बेटा हमने टेलीग्राम का लिंक दे दिया, जाओ बेटा एंजॉय करो, ठीक है। <clears throat> लेकिन ये आप क्वेश्चन बना लो पहले पूरा। यहाँ पे आपको बताना डीआरडीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? DRDO defence research development organisation, headquarter Delhi, Lucknow, Dhanbad, Dehradun. ठोकते चलो बेटा कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। <clears throat> यहाँ पे जनता बोले सर डीआरडीओ की अगर आप बात करेंगे तो काफी <clears throat> बिल्कुल सही है। डीआरडीओ की अगर आप लोग बात करेंगे तो डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, 1958 में बेटा बनाया गया था, है ना। जी सतीश रेड्डी इसके चेयरमैन है, दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। ठोकते चलेंगे, अगला क्वेश्चन बनाते हैं। राजमार्ग संख्या एक की बात सर कर रहे हैं, राजमार्ग संख्या एक का हेडक्वार्टर किसको किसको जोड़ता है? दिल्ली अमृतसर को है, दिल्ली मुंबई को, बनारस कन्याकुमारी को है, पठानकोट या हमारे सिमखलाई को किसको जोड़ता है बेटा? जनता बोल रही है सर प्रश्न तो बहुत शानदार आपने रख दिया है। सर हमारे जीटी रोड की बात कर रहे हैं, जीटी रोड बेटा कहाँ से कहाँ जाती है? ये बेटा हमारी जाती है, हाँ ये देखिए ये हमारा कलकत्ता है और ये अमृतसर है, आती तो और दूर से। यहाँ पे आपका जो पॉइंट है दिल्ली है, ये हमारे किसको जोड़ती है? एन एच टू, कलकत्ता से दिल्ली आ जाओगे तो एन एच टू और अमृतसर से दिल्ली आ जाओगे एन एच वन, दिल्ली से अमृतसर। चलिए अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे? <coughs> वन अनुसंधान केंद्र कहाँ पे है? लखनऊ में है, देन उसके बाद से भोपाल में, दिल्ली में है या देहरादून में है? बेटा बताइए क्या होना चाहिए। जितने ही बच्चे हैं जवाब देते चलेंगे, कोई ऐसा नहीं है जो रुकेगा। जनता बोला है सर वन अनुसंधान केंद्र की बात करेंगे तो यह हमारा देखने को मिलेगा ना लखनऊ में, ना भोपाल में, ना दिल्ली में, यह हमारा देहरादून में। कहाँ पे बेटा? देहरादून। जितने लोग ठोक रहे हैं जवाब उनका सही है। अगला क्वेश्चन बना देते हैं। स्वीडन की आधिकारिक मुद्रा के ऊपर ठोकना है, जवाब कौन सा है? पेसो है, स्वीडन क्रोन है, बोलीवर है या बट है? यहाँ पे आधिकारिक मुद्रा के बारे में बताइए, स्वीडन की आधिकारिक मुद्रा कौन सी है? तो यहाँ पे जनता बोलेगी सर स्वीडन की कैपिटल स्टॉकहोम है और यहाँ की करेंसी जो है वो है क्रोना। जितने लोग यहाँ पे क्रोना बोल रहे हैं, यार कोरोना ना मत बोला करो यार, क्रोना होना चाहिए, कोरोना नाम नहीं कोई लेगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन क्या है? यहाँ पे हमारे अलास्का को रूस से कौन अलग करता है? यूएस का अलास्का को रूस से अलग करता है, कुक है, पाक है, बैरिंग है या बोरा पास है? तो जनता ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर अगर आप यहाँ पे पूछेंगे कि हमारे जो इंटरनेशनल डेट लाइन कहाँ से पास होती है, वो हमारा 180 डिग्री का पा sorry Bering Strait, Bering Strait right answer. ये पाक स्टेट जो है ये इंडिया और श्रीलंका को अलग करता है। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे? केन्या की राजधानी ठोक दीजिए, नैरोबी है, त्रिपोली है, मोसोसु है या अस्ताना है? केन्या की राजधानी आपको बतानी है क्या होना चाहिए। तो जनता यहाँ पर बोले सर केन्या, जहां पर हमने देखा कि हमारा नैरोबी यहाँ की हेडक्वार्टर है और यहाँ पर हमारे कई सारे जो है वो यूनाइटेड नेशन के इन्वायरमेंटल प्रोग्राम का भी हेडक्वार्टर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नैरोबी इज राइट आंसर. अगला क्वेश्चन बनाते हैं। अगला क्वेश्चन है यूनेस्को का एक सौ पंचानवेवां सदस्य कौन बना? यूनेस्को का United Nation Education Scientific Cultural Organisation, इसका उन्नीस सौ पंचानवेवां सदस्य कौन बना? जनता बोले सर इसका जवाब तो उनको पता है। यहाँ पर आपने अभी अभी लेटेस्ट क्वेश्चन है, पूछा भी गया एग्जाम में, पूछा भी जाएगा, लगातार पूछा जाएगा। यहाँ पे जितने लोग फिलिस्तीन बोल रहे हैं उनका जवाब यहाँ पे बिल्कुल सही है। <coughs> अगला क्वेश्चन ठोकते चलते, भारत का सबसे ऊंचा शिखर ठोकिए। यहाँ पे भारत का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? कंचनजंगा है, नंदा देवी है, कामेट शिखर है या एवरेस्ट है? ठोकते चलो बेटा। यहाँ पर जितने बच्चों को वीडियो अच्छा लगता जाता है, क्वेश्चन का जवाब देने के बाद वीडियो को जरूर लाइक कर दिया करिए, जिससे कि हमको थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। जैसा कि यहाँ पर अंकित बोला है सर हमने यहाँ पे वीडियो को लाइक कर दिया, यहाँ पे जितना बोले सर होना चाहिए क्या, Mount Kanchenjunga, mountain Kanchenjunga is right answer. जितने लोग यहाँ पर जवाब दे रहे हैं उनका जवाब सही है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, कोल बांध बेटा कहाँ से रिलेटेड है? कुल्लू, मेहंदी, बिलासपुर या चंबा? कोल डैम की बात कर रहे हैं सर जी, सर जी कोल डैम की बात कर रहे हैं बेटा, क्या होना चाहिए? <coughs> कोल डैम, तो बेटा कोल डैम हमारे हिमाचल प्रदेश में, सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है <coughs> ठीक है।
हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी के ऊपर बना हुआ है, सतलज नदी के ऊपर ये डैम बना हुआ है और ये हमारा कहाँ पे है? बिलासपुर, हिमाचल प्रदेश का जो बिलासपुर है वहां पे देखने को मिलेगा, सतलज नदी के ऊपर। इनमें से कौन सा हेरिडिटिकल बीमारी है, मतलब हमारी वंशानुगत बीमारी इनमें से कौन सी है? वर्णांधता है, छोटी चेचक है, पोलियो है, स्कर्वी है, मतलब वंश से फैल रही है, एक माता पिता से अपने बच्चों में, उनके माता पिता से उनके बच्चों में फैल रही है। तो बेटा ये हमारी कौन सी है? तो कौन सेल, आंखों की जो शंकु कोशिकाएं उनमें कमी आ जाती है, इसको हम लोग इस कलर ब्लाइंडनेस के नाम से जानते हैं। एक नंबर जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। अगला क्वेश्चन क्या है? नेरिड जो उपग्रह है ये किससे संबंधित है? नेरिड उपग्रह अर्थ, शनि, मंगल या वरुण। बेटा यहाँ पर देख लीजिए नेरिड उपग्रह किससे संबंधित है। जनता बहुत ही ये हमारा इजी क्वेश्चन मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि जिससे इस उपग्रह का नाम शुरू है उसी से इसके ग्रह का भी नाम शुरू है। तो बेटा यहाँ पर थोड़ा गेस वर्क करिए क्या होना चाहिए। तो जनता यहाँ पर बोल रही है सर आपने ऐसा हिंट दे दिया है कि हम लोग बता बना लेंगे इस क्वेश्चन को, सर सही जवाब होना चाहिए यहाँ पर क्या? तो नेपच्यून की तरफ जनता बोले सर एन से नेपच्यून, एन से नेरेड। यहाँ पे याद रखना है सैटर्न के बेटा दो ग्रह, एक का नाम है डिबोज और एक का नाम है पेबोज, ठीक है, पेबोज, ठीक है। ये हमारे दो किसके ग्रह? सैटर्न के। अर्थ का चंदा मामा है, अरे यार ये हमारे मार्स के, सॉरी मार्स के। सैटर्न का कौन है? सैटर्न के बेटा 82 है, जिसमें टाइटन सबसे बड़ा है, टाइटन जो है ये सबसे बड़ा है, ये मार्स के बेटा है, है ना। चलो कोई बात नहीं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तुर्की की राजधानी क्या ठोकोगे? तुर्की की राजधानी क्या ठोकेंगे बेटा, जल्दी बोल दो। तुर्की की राजधानी अंकारा है, सोफिया, येरेवन है, बाकू है, जल्दी बताइए क्या होना चाहिए। <laughs> चलिए यहाँ पे जनता बोल रही है कि सर सही जवाब होना चाहिए कि हमारे टर्की जो है, अभी आपने बताया था इस्तांबुल यहाँ का सबसे क्या है, हमारा बड़ा शहर है, कैपिटल यहाँ की अंकारा है। तो सोफ, हाँ यहाँ पे जितने लोग बोले हैं सर होना चाहिए, हाँ अंकारा इज राइट आंसर, ठीक है। यहाँ पर अंकारा जितने लोग बोले उनका जवाब बिल्कुल सही है। सोफिया जो है ये अगर आप देखेंगे तो बुल्गारिया की कैपिटल है, बुल्गारिया की कैपिटल कौन है? सोफिया है। येरेवन हमारे आर्मेनिया की कैपिटल है। बाकू जो है अजरबैजान की कैपिटल है। आर्मेनिया की कैपिटल कौन है? येरेवन है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है इनमें से कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश को लेह लद्दाख से कनेक्ट करता है? अघिल पास है, नीति पास है, बारह पास है, बारालाचा पास है, लखना पास है। हिमाचल प्रदेश को अगर लेह लद्दाख से कनेक्ट करना हो किसके जरिए जाओगे? मैंने कहा बेटा एक काम करो, तुम लोग हिमाचल प्रदेश जाना है तुम लोगों को, ठीक है, जाइए आप लोग, कौन सा पास को पकड़ोगे? जनता बोले जो सबसे पास में होगा वाला पास पकड़ लेंगे। तो बेटा जो सबसे पास में जो पास है उसका नाम बताओ। सबसे पास में जो पास है हिमाचल प्रदेश जाने के लिए उस पास का नाम है बारालाचा पास। यहीं से नदी निकलती है चिनाब नदी। कौन सी नदी निकलती है? चिनाब यहीं से निकलती है बेटा, ठोको यहाँ पे चिनाब नदी। <clears throat> अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या था, इनमें से कौन सी बीमारी कोरोना वायरस से संबंधित है? एम ई आर एस है, एस ए आर से है, कोविड है, या ये सभी के सभी हैं? जल्दी से जनता जवाब देती चलेगी। जितने भी यहाँ पे दोस्त हैं सब लोग ये कोरोना का नाम एक बार जो है <clears throat> देते चलेंगे।
तो यहाँ पर जनता बोली है सर हमारा जो बोल सकते हैं कि सभी के सभी हमने आपको बताया था कोविड नाइन्टीन के ही एक तरीके के प्रकार है, तो कोविड नाइन्टीन ये सभी के सभी कोरोना के ही है। तो यहाँ पर जनता चार नंबर इज राइट आंसर. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। तो गाइज ये क्विज आपको लेना है, इसमें आपको मिलने वाला है क्या, फुल स्कॉलरशिप, पूरा टेस्ट फ्री में दो बीस पे मिलती है सन मंडे से फ्राइडे। अगर आप अभी तक कोर्स को ज्वाइन नहीं किए तो यही मौका है कोर्स को ज्वाइन करने का। पंकज सी कूपन कोड लगाइए और अपनी जिंदगी को झींगा लाला बनाइए, ठीक है। अगर आपके testbook पास, जिसमें आपको इतने सारे इतने सारे एग्जाम्स का पास टेस्ट मिलता है, अनलॉक हो जाता है, कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तुम्हारा दोस्त कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहा हो, दीदी कौन सी एग्जाम की तैयारी कर रही है, है ना। आजकल टेडी बेडी डे से काम नहीं चलेगा, ये वाला पास दो एक साल का बेटा, एक दिन तुम लोग एक दिन में डेढ़ सौ रुपए की चॉकलेट खा जाते हो, तीन सौ साठ, भैया यार पेन दो यार बढ़िया वाला, हाँ ले लिया हमने, तीन नहीं चल रहा है भाई पेन, ये तीन सौ साठ रुपए का बेटा ये testbook पास है। इतने सारे एग्जाम्स, ये नहीं कि अलग अलग आपको खरीदना है, इतने सारे एग्जाम्स के लिए एक पास बेटा। वैसे तो ये तीन सौ निन्यानवे रुपए का मिलता है, लेकिन तुम लोगों को समझदार, क्या कूपन कोड लगाओगे, P A C pack P A S S pass, इससे क्या होगा आपको ये डिस्काउंट मिल जाएगा तीन सौ साठ रुपए का। समझ रहे हो कि नहीं? ये डिस्काउंट का फायदा उठाइए और बता रहे भैया तुम लोगों को बड़ा मजा आएगा। <clears throat> अभी खत्म नहीं हुआ है। मिसेज वर्ल्ड जीतने वाली, देखिए इसके ऊपर ध्यान देना, मिसेज वर्ल्ड जीतने वाली पहली महिला कौन थी? यहाँ पे थी सोनाली बेंद्रे, रीता फारिया, लारा दत्ता थी या अदिति गोवित्रिकर थी? क्या होना चाहिए? <clears throat> Thank you sir, have a great day. काहे के लिए भैया ग्रेट डे, काहे के लिए? अभी बेटा <clears throat> सही है, ये दिल मांगे मोर, यही बेटा होना चाहिए। दर्शन यहाँ पे जनता बोले सही जवाब होना चाहिए। अदिति गोवित्रिकर है। रीता फारिया मिस वर्ल्ड पहले बनी थी, रीता फारिया पहले मिस वर्ल्ड बनी थी, ये याद रखना, ठीक है बेटा। पहले मिस यूनिवर्स बनी थी, क्या नाम था यार उनका, सुस्मिता सेन। गणगौर का त्योहार बेटा कौन से हमारे समय या कौन से महीने में मनाया जाता है? गणगौर का त्योहार कौन से महीने में मनाया जाता है? चैत्र में है, वैशाख में है, श्रावण पद में है या भाद्रपद में? सर यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि हमारा गणगौर का त्योहार कौन से हमारे में मनाया जाता है। <clears throat> जनता बोली है सर ये हमारे जो नवरात्रि होती है, चैत्र नवरात्रि, उस समय मध्य प्रदेश और राजस्थान में इस त्योहार को मनाया जाता है। जितने लोग बोले हैं सर एक नंबर होना चाहिए, सही जवाब है। भद्रा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन से राज्य में स्थित है? केरल में, पंजाब में, बिहार में, कर्नाटक में। भद्रा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन से राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर जनता बोले sir Bhadra wild life sanctuary की अगर आप लोग बात करेंगे तो ये हमारे जिस राज्य में स्थित है उसका नाम है हमारा Karnataka. Karnataka is right answer, Karnataka यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब है। यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? लंदन, वाशिंगटन, जोहान्सबर्ग। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें हमारा जो हेडक्वार्टर है किसका, हमारे यूनेस्को का, वो आपको देखने को मिलेगा हमारे, बिल्कुल सही आप लोग बोल रहे हैं किसमें, हाँ तो पेरिस जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। बेटा पढ़ना नहीं है क्या?
पढ़ना नहीं तो बंद कर दे यार, पंद्रह मिनट हम सोचे थे और पढ़ा दे, पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है भैया? सभी लोग यहाँ पे वापस आ जाएंगे जितने भी लोग यहाँ पर जाने की सोच रहे हैं। अभी क्लास चल रही है यार, बीच बीच में ऐसे ऐड आ जाता है, जल्दी से यार बढ़ जाओ, 200-300 की तरफ चलो यार, आंकड़े की तरफ। <clears throat> जो लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दो एक बार जल्दी से, यही वक्त है लाइक करने का। पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है। इनमें से कौन सा पुरस्कार सांस्कृतिक पुरस्कार के रूप में जाना जाता है, मतलब cultural award, state cultural award कौन सा है? तानसेन है, लक्ष्मण पुरस्कार है, रानी झांसी अवार्ड है या यश भारती अवार्ड है? कौन सा पुरस्कार सांस्कृतिक कल्चरल अवार्ड के रूप में जाना जाता है? शानदार बेटा, यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए यश भारती पुरस्कार, ये स्टेट कल्चरल अवार्ड है, याद रखिएगा। तानसेन पुरस्कार म्यूजिक से संबंधित है, ग्वालियर में ये हमारा फेस्टिवल भी होता है तानसेन पुरस्कार फेस्टिवल। हिमालय पर्वतों की निम्न श्रेणियों में से किस श्रेणी में आता है? फोल्ड माउंटेन है, प्लेट्यू माउंटेन है, फ्लोर फॉल्ट ब्लॉक माउंटेन है, डोम टाइप प्लेट्यू है। यहाँ पे जनता बोली है सर सही उत्तर होना चाहिए हिमालय पर्वतों की जिस श्रेणी से संबंधित है उसका नाम है बेटा fold mountain, old fold mountain के रूप में हमारा अरावली है और हिमालय जो है यंग फोल्ड माउंटेन के रूप में जाना जाता है। काली टाइगर रिजर्व जो है वो कौन से राज्य में है? तेलंगाना में, कर्नाटक, असम या अरुणाचल प्रदेश। काली टाइगर रिजर्व की बात करें, यहाँ पे जनता बोलेगी सर काली टाइगर रिजर्व आप अगर देखेंगे तो ये हमारा देखने को मिलेगा। बताइए बेटा काली टाइगर रिजर्व, बेटा प्रश्न पूछा गया है, एक बार देख लो सभी लोग। तो यहाँ पे जनता बोले सर ये जवाब होना चाहिए कर्नाटक में, जिसमें यहाँ पे कर्नाटक बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है, कर्नाटक इज राइट आंसर। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, <clears throat> इनमें से फैलेरियासिस नाम का जो हमारा रोग है वो कौन फैलाता है? फैलेरियासिस एक चूहा, एनाफ्लीज है, क्लूमेक्स है या एंडीज नाम का हमारा मच्छर है। तो फैलेरियासिस नाम की जो बीमारी है ये कौन फैलाता है? तो जनता यहाँ पर जवाब देना शुरू कर दी है कि सर हमारे अलग अलग तरीके के जो एनिमल्स हैं वो कैरियर बन जाते हैं, वो हमारा क्यूलेक्स नाम का हमारा जो एक विषाणु है वो इसको फैलाता है, क्यूलेक्स इज राइट आंसर. अगला क्वेश्चन यहाँ पर कौन सा, इनमें से कौन सा हमारे देश में वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड में वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे के रूप में देखेंगे, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे का रूप में किसको देखेंगे? 25 मार्च, 27 मार्च है, 21 मार्च है या 23 मार्च है? वर्ल्ड एनाफ्लीज नहीं, वो फाइलेरिया है बेटा रोहित, वो फाइलेरिया है जो आप बता रहे हो। यहाँ पर जनता बोले है सर हमारा वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे के रूप में जो सेलिब्रेट करते हैं वो 23 मार्च है, twenty third March is right answer. Mela Ghat, बेटा मेला घाट टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है, महाराष्ट्र में है, बिहार में है, गोवा में है। मेला घाट की बात कर रहे हैं। जल्दी से बेटा जितनी भी जनता है टिके रहना बेटा, 10 मिनट का और क्वेश्चन बचे हुए बताते चलो। यहाँ पे जनता बोले सर मेला घाट, तेरा घाट में महाराष्ट्र में, बेटा घाट नाम के जो वर्ड है ये महाराष्ट्र से बड़े फेमस है, है ना, महाराष्ट्र में आपको बहुत देखने को मिलेंगे। तो गाइस एक हमारा पाल घाट है, पाल घाट क्या होता है, पाल घाट के बारे में आपको बता देता हूँ। पाल घाट हमारे किसको कनेक्ट करता है, तो ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट, मतलब हमारा जो पश्चिमी और पूर्वी घाट है उसका ये केंद्र बिंदु है पाल घाट, और यहीं पे नीलगिरी की पहाड़ियां हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में फलों का टोकरा किसको कहते हैं? जम्मू कश्मीर को, केरल को, हिमाचल प्रदेश को या इनमें से कोई नहीं?
यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए, हमारे देश में जो फलों का कटोरा जिसको बोलते हैं वो है हमारा कौन? यहाँ पे जितने लोग बोले हैं सर हिमाचल के सेब हैं, हिमाचल के बेटा दो ही चीज प्रसिद्ध है, <laughs> एक तो हिमाचल का सेब है और दूसरी कंगना रनावत। भाई कंगना रनावत को देखिए अलग अलग तरीके से चर्चा में रहती हैं, इतनी चर्चा में रह गई, इतनी चर्चा में रह गई कि पद्मश्री अवार्ड जीत गई पिछले साल। तो भैया यही दो फेमस है हिमाचल की, कंगना रनावत और क्या नाम है फल हमारे हिमाचल के सेब। खाओ भैया सेब, हैं, समझ रहे हो कि नहीं? बाकी सब तो चीनी कम पानी है। बोले कंगना रनावत भाई साहब पद्मश्री दे दिए बुला के, कहते आओ दीदी पद्मश्री आके ले जाओ, समझ रहे हो कि नहीं? सीखो कुछ तुम लोग। फीफा का मुख्यालय कहाँ पे है? बर्लिन में, वियना में, फ्रांस में, ज्यूरिख में। फीफा मतलब फुटबॉल फेडरेशन जो है, यहाँ पे आपको आंखों में अरमान लिए, मंजिल को अपना मान लिया है, अब मुश्किल क्या आसान क्या, जब मन में ठान लिया। वाह भाई वाह, बहुत बढ़िया। प्रशांत ने देखो यहाँ पे बात लिखी, लिखता चला जा रहा है। आप कहेगा सर एक बार पढ़ दिया अब लिखते चले जाएंगे हम, मानेंगे नहीं। सर आप गर्ल ने <laughs> पता नहीं क्या लिख रहा है ये बिहान है। ज्यूरिक इज राइट आंसर। <laughs> अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जमरानी डैम जो है वो उत्तराखंड में कौन सी नदी के ऊपर बना? किच्चा टोंस फीका गोला। नाम देखो, किच्चा टोंस फीका गोला। जमरानी डैम उत्तराखंड में कौन सी नदी पे बना है? तो उत्तराखंड से कई सारी नदियों का उद्गम होता है, जैसे कि अलकनंदा हो गया, जैसे भागीरथी हो गया, मंदाकिनी हो गया, ये सभी रिवरों का उद्गम होता है। और यहीं पर एक हमारा डैम बना हुआ जिसको हम गोला नदी पर देखेंगे, तो जमरानी डैम गोला नदी पे। सर अब रुक जाएगा, पहले पढ़ लिया ना। यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए। विषाणु के कारण इनमें से कौन सी बीमारी होती है? वायरस कौन सी बीमारी फैलाता है? पोलियो, प्लेग, हैजा या आंत्र ज्वर। यहाँ पे वायरस कौन सी बीमारी फैलाता है? जनता बोलेगी सर वायरस की अगर आप बात करेंगे तो भैया ये ऐसी जिंदगी में घुसा है वायरस कि भैया टीका लगवा लिया, बीका लगवा लिया, सब लगवा लिया, फिर भी ये वायरस जा नहीं रहा है। हमारे बोला कि एक, एक लड़का बोला सर ये मोदी जी जब सरकार से जाएंगे तभी ये जाएगा 2024 में, मोदी जी सरकार से जाएंगे तब जाएंगे, मतलब कहाँ का तुम्हारा लॉजिक है? जनता बोले सर होना चाहिए पोलियो। पोलियो का जो है ये वायरस से होने वाली बीमारी है, इसका पहला टीका जो है हमारे जोहान स्लाक ने बनाया था, अल्बर्ट सबीन के मदद से ये है वो ओरल वैक्सीन बनाई गई थी। भाखड़ा नांगल डैम कौन सी नदी के ऊपर बना हुआ है? सतलज है, घग्गर है, रावी है या चेनाब नदी है? भाखड़ा नांगल डैम भारत का दूसरा सबसे ऊंचा डैम है बेटा, 226 मीटर की इसकी ऊंचाई है। तो यहाँ पर जनता बोले सर सतलज रिवर होना चाहिए, जवाब उनका सही है।
अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक आईएमएफ दोनों का हेडक्वार्टर कहाँ पे? वॉशिंगटन डीसी में, बर्लिन, जिनेवा, न्यूयॉर्क। क्या होना चाहिए दोस्तों? संकल्प वह चमत्कारी जादू है जिसे दैनिक जीवन में नियमित रूप से किया जाता है। अच्छा काम क्या करो, आज की क्लास में तुम लोग सब आप लोग अपने कोट्स लिखना, सभी लोग कोट्स लिखना, और तुम लोगों के कोट्स को पब्लिश किया जाएगा करंट अफेयर्स की क्लास में, ठीक है। करंट अफेयर की क्लास में तुम लोगों के जो इंपॉर्टेंट कोट्स होंगे और नाम के साथ नीचे तुम्हारे ब्रैकेट में तुम्हारा नाम लिखेंगे, जैसे तुम ही लोगों ने उसको लिखा है, हाँ, लिखा तुम लोगों ने, कॉपी पेस्ट किया तो तुम लोगों के नाम के साथ रोज जो बढ़िया लगेगा, ठीक है। जनता बोले सर वॉशिंगटन डीसी, जितने जनता बोले उनका जवाब सही। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, all the vitamin deficiency disease except, ये सभी के सभी विटामिन की कमी से होने वाली बीमारी, इसको छोड़ करके सूखा है, फ्लोरोसिस है, स्कर्वी है या नाइट ब्लाइंडनेस है। जनता बोले सर देखिए बचपन से पढ़े विटामिन डी से रिकेट होता है, स्कर्वी विटामिन सी से कमी से होता है, विटामिन ए से नाइट ब्लाइंडनेस होता है। दो नंबर ठोको, आगे बढ़ो, काहे के लिए रुके हो भैया, हैं? पुल्लू सा सवाल है, पुल्लू सा सवाल, इसको क्या कहते हैं? पुल्लू सा सवाल, तू यहाँ क्या कर रहा है, निकल यहाँ से। चलिए पुल्लू से सवाल के बाद एक अच्छा क्वेश्चन आता है, भागीरथी और अलकनंदा नदियों के समागम को क्या बोलते हैं? तो भागीरथी से नदी आ रही है यहाँ से, इसको गंगोत्री बोलते हैं, <clears throat> और अलकनंदा आ रही है, ये नदी को आप बोलेंगे हम लोग माँ गंगा, गंगा नदी है ये, और इस जगह को हम लोग बोलते हैं कर्णप्रयाग, देवप्रयाग, रुद्रप्रयाग, या हमारा गंगोत्री है। <clears throat> तो जनता बोली है सर <laughs> सही जवाब होना चाहिए देवप्रयाग इज राइट आंसर। जितने लोग देवप्रयाग बोल रहे हैं उन बच्चों को नंबर मिल जाएगा, देवप्रयाग इज राइट आंसर। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे? अगला क्वेश्चन है हमारी जो that was एम्फाइजीमा, जिसको हम लोग वात स्फीति बोलते हैं, ये किससे संबंधित बीमारी है? लंग्स से है, हार्ट से, स्टमक या लीवर? तो भैया ये वात स्फीति ये काफी मतलब बीमारी महिलाओं में बहुत सुनी जाती है, और ये जो बीमारी है बेटा किससे रिलेटेड है? जनता बोले सर बात की जो बीमारी है ये हमारी बात की नहीं, बात की नहीं बीमारी है, ये हमारे लंग्स फुसफुस से संबंधित बीमारी है। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, इनमें से कौन किस ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है? There is a no natural satellite of that planet. Budh शुक्र दोनों है या शनि है? जनता क्या बोलेगी? ये शनि, शनि इधर आ बेटा। <clears throat> तो यहाँ पे जनता बोले सर सही उत्तर होना चाहिए। बगीचा का मानना है कि सर इसका सही जवाब होना चाहिए ये दोनों, ये दोनों छोटे भाई जो हैं, ये दोनों का कोई कुछ नहीं है, ये सिंगल घूम रहे हैं तुम्हारी तरीके, सिंगल घूम रहे हैं बेटा, बस बहुत तेजी से पृथ्वी के चक्कर, सूर्य के चारों तरफ घूम रहे हैं, इनका कोई नहीं है, सिंगल बेचारे हैं, समझ रहे हो कि नहीं? चलो आगे तो चलते हैं। डीसीपी देव बोले हैं सर दो नंबर इस तीन नंबर इज राइट आंसर। यहाँ पे क्वेश्चन आता है, योमारी पुनही एक हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है, योमारी पुनही एक हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है, कहाँ पे? नेपाल, म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान। ठोकते चलो क्या होना चाहिए। <clears throat> भारत के सबसे बड़ा नज, नजदीक में तो सब चिपके हुए हैं बेटा, इधर से जाओगे तो पाकिस्तान है, इधर चले जाओगे तो चाइना, इधर चले जाओगे तो भूटान है। यहाँ बांग्लादेश में सबसे बड़ी सीमा शेयर करता है बांग्लादेश, है ना। <clears throat> ये आपको याद रखना है। PLC by maths, PCL by maths. तो बेटा यहाँ पर देखेंगे नेपाल इज राइट आंसर। अबे चिप दूर, यहाँ पे सबसे नजदीक वाला कुछ नहीं होता, सब चिपके हुए हैं। नेपालो चिपका है बिहार से, है ना, बांग्लादेश जो चिपका हुआ है अलग अलग राज्यों से चिप चिपका हुआ है, सबसे ज्यादा सीमा शेयर करता है। तो चिपकने पड़ोसी का मतलब एकदम लगा हुआ, अब नजदीक वाला थोड़ी ना होगा रे। अब तुम्हारे तुम्हारे राज्य में कौन से तुम राज्य में हो वहां से निर्भर करता है कि कौन पास में पड़ता है। समझ रहे हो कि नहीं बबुआ? है का है भैया पीसीएल आप भी कहीं लग रहा मैथ है पढ़ाते हैं, हैं टीचर साहब है आप भी, क्यों? कौन सी जल संधि भारत और श्रीलंका को अलग करती है? भारत और श्रीलंका को कौन सी जल संधि अलग करती है? कहा जाता है कि भगवान श्री राम ने इसके ऊपर पुल बना करके श्रीलंका में रावण को जो है नाभि में तीर मारी क्योंकि उसके अमृत था और काम तमाम कर दिया। कौन सी वो जल संधि है बताइए? <laughs> न, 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 न। तीन बीघा। <laughs> तो यहाँ पर जनता बोले इसका सही जवाब होना चाहिए पाक स्टेट। बेटा दक्कन स्टेट अंडमान को, ग्रेट अंडमान को लिटिल अंडमान से अलग करती है, ग्रेट अंडमान को लिटिल अंडमान से अलग करती है दक्कन पैसेज। बास स्टेट सुन लो बेटा, तस्मानिया को, तस्मानिया को ऑस्ट्रेलिया से अलग करती है, ऑस्ट्रेलिया से अलग करती है तस्मानिया को ऑस्ट्रेलिया से कौन? बास स्टेट। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन ठोको सभी लोग। मिसौरी नदी, मिसौरी, मिसिसिपी और मिसौरी कौन से पर्वत श्रृंखला से निकलती है बताइए, क्या होना चाहिए? जनता बोले कि सर अलास्का है, अल्पाचियन है, रॉकी है या सियारा है, बताइए क्या होना चाहिए? तो जनता यहाँ पे बोल रही है, अच्छा एक बार और पढ़ना है कि क्लास भैया होने बारह बजने वाले हैं, बारह बजे तक की क्लास थी, हम बेटा सुबह से पढ़ा रहे छह बजे से भैया लगातार, छह से सात, साढ़े सात से साढ़े आठ, नौ बजे से सवा दस, साढ़े दस बजे से बारह बजे तक भाई साहब सुबह से मास्टर पढ़ा रहा है। जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए, यह हमारे रॉकी माउंटेन अमेरिका से निकलती है। वैसे अल्पाचियन भी अमेरिका में ही है, यूएस में ही है, लेकिन रॉकी से निकलती है, समझ रहे हो कि नहीं रॉकी भाई। <clears throat> आपको बता रहा है कि ह्यूमन राइट्स डे ये हमारा कब सेलिब्रेट किया था? 6 जून को, 10 दिसंबर को, 11 जनवरी को, 5 दिसंबर को, क्या होना चाहिए? <clears throat> तो यहाँ पे <laughs> जो अंकित जो है ना वो हमारे साथ सारी क्लासेस किया है। यहाँ जनता बोले इससे सही उत्तर होना चाहिए, दैट वाज दस दिसंबर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा दर्रा जम्मू और कश्मीर के प्रवेश द्वार के रूप में जाना जाता है? कौन सा दर्रा जम्मू और कश्मीर को जोड़ने वाला प्रवेश द्वार है? जम्मू कश्मीर, यहाँ जम्मू यहाँ कश्मीर, बीच में है दर्रा, नाम बताओ मेरे प्यारे सर्रा।
सर आप मॉक साइंस का पढ़ाते हैं? मैं साइंस का यार होता है क्लास, लेकिन अभी मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, लेकिन वीडियो तुम्हें मिल जाएंगे, सर्च करो science by Pankaj Chaubey sir, मिल जरूर जाएगा कुछ ना कुछ। जनता बोलेगी सर से Banihal pass, Banihal pass is right answer. अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, कौन सा अवशिष्ट रेसिडुअल माउंटेन का उदाहरण है? नीलगिरी है, सतपुड़ा है, हिमालय, अरावली। हमारे अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण क्या है? <clears throat> तो जनता यहाँ पर बोल रही है कि सर अवशिष्ट पर्वत का जो उदाहरण है बेचा जी वो है हमारा कौन सा? हाँ, अरावली पर्वत। अरावली पर्वत अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है और सटीक उदाहरण है, सबसे सटीक। वैसे तो छोटा नागपुर का पठार होता तो और अच्छा होता, हमें और अच्छा लगता। आशुतोष कुमार पाठक बोले सर मेरा नाम एक बार ले लीजिए, बोला नहीं फिर भी हमने तुम्हारा नाम ले लिया। पाठक जी बताइए मूर्ति देवी पुरस्कार किससे संबंधित है? मिसबा इसका जवाब देगा, देगा या देगी। तो मिसबा बोलेगी सर मूर्ति देवी पुरस्कार आपने नकल करा दिया है, जैसे बिहार में होता है, किताब खोलो आराम से। अब कई लोग बोलेंगे सर ऐसा होता नहीं अब बिहार में। बेटा बिहार में बहुत जगहों पे होता है, भले तुम्हारे यहाँ ना होता हो, बिहार में, यूपी में बहुत सारी यूनिवर्सिटी में किताब खोल ले जाओ, अपने पॉकेट में रखो, खोलो, लिखना शुरू करो, समझ रहे हो कि नहीं? उससे क्या होगा, पास तो हो जाएंगे लेकिन नॉलेज होगा नील बटा सन्नाटा। तो बेटा नॉलेज लेने के लिए भागो, भले तुम्हारे नंबर कम आए चलेगा, लेकिन जितना आता है उतना ही करो। Literature is right answer, Murti Devi. तो नकल हो गया भैया यहाँ पे तो। <clears throat> अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, सितार का आविष्कार किसने किया? अबे यार क्या कर रहे हो कंप्यूटर जी, मतलब क्या हुआ है, हैं? नीतीश कुमार जी से मिल के आए हो क्या? सितार का आविष्कार किसने किया है? ये बोल रहे हैं खुशबू की हम गए थे नीतीश कुमार जी से मिले हैं कंप्यूटर जी कल, समझ रहे हो कि नहीं? ये कल गए थे नीतीश कुमार जी से मिलने, तभी जो है नकल कराए दे रहे हैं सब। बोलेंगे सर बिहार में तो सर ऐसा नहीं होता। एक लड़का बोला सर क्या है आप बिहार, अरे हमने कहा हम बुराई थोड़ी ना कर रहे, बिहार जो है वो कई सारी संभावना से भरा हुआ देश है, लेकिन चलाने वाले जो है ना वो यार थोड़े से इसको घुमा दिए हैं। कहाँ गया? Amir Khusro is right answer, समझ रहे हो? अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? स्विट्जरलैंड, न्यूयॉर्क, जिनेवा या पेरिस? संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? यूएनओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो मिसबा बोले सर I am girl. चलो बेटा तुमको अब मिसबा जो है वो लड़की है, समझ गए? हाँ, तो यहाँ पे सही जवाब होना चाहिए New York. New York is right answer. UNO का हेडक्वार्टर यहीं पे 24 अक्टूबर को यहाँ पे फाउंडेशन डे मनता है। खूब बढ़िया यहाँ पे मौज। उस दर्रे का नाम बताइए जो श्रीलंका को जाफना आइलैंड से अलग करता है। भाई साहब लो कंप्यूटर जी कहे तुम बेटा हमारे बहुत मजे ले रहे हो, अब क्या ऐसा क्वेश्चन देंगे ना कि हालत खराब हो जाएगी लड़कों की। बेटा जाफना आइलैंड श्रीलंका जो है वो इंडिया के इस तरीके से साउथ में, यहाँ पर जाफना आइलैंड है और फिर ये श्रीलंका को कनेक्शन कर रहा है। ये वाले जो है इसका वाटर स्टेट का नाम बताइए, बताइए क्या होना चाहिए। जनता बोले सर ले ये क्वेश्चन तो आता ही नहीं है। तो बेटा जाफना आइलैंड को जो श्रीलंका से कनेक्ट कर रहा है उसका नाम है Elephanta. Elephant Pass is right answer. Deccan pass Andaman Nicobar, कैसे सीजन निकलेगा बेटा?
तुम अपना नाम रखे हो सीजीएल एस्पिरेंट। डिक्कन प्रास अंडमान को अंडमान से, लिटिल अंडमान को कंप्यूटर अंडमान से देता है। समझ रहे हो कि नहीं? सीजीएल एस्पिरेंट, मुस्कुराओ नहीं, याद करो। चलो अगला क्वेश्चन क्या है, किशोर सागर तालाब कहाँ पे? किशोर सागर, अबे बारह बज गए, नहीं अब नहीं पढ़ाएंगे भैया, हो गया समय, हो गया, अगली क्लास का समय हो रहा है हमारा। चलो टाटा बाय बाय। ये क्वेश्चन देख लो, किशोर सागर झील जो है ये बूंदी में होता है। बेटा देखो जितने भी नए बच्चे टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर लीजिए, अगर आपको हमारे हमसे पढ़ना अच्छा लगता है, आप हमसे रिवीजन करना चाहते हैं, है ना। सीजीएल सीएचएसएल के लिए नया बैच शुरू हो रहा है यूट्यूब पे साढ़े दस बजे से, आप सभी लोग उसमें आमंत्रित है। कल की जो क्लास है वो हमारे पूरे जनवरी मंथ के करंट अफेयर्स की क्लास है। जनवरी के हमारे जितने भी आपने नहीं पढ़े हैं लाइव आकर के पढ़ेंगे, मजा आएगा धुआंधार तरीके से। और वहीं पर मैं आपको पीडीएफ भी दूंगा लाइव आने वालों को। दो हज़ार इक्कीस सर कितने बजे होगी? सुबह छः बजे होगी। बेटा ये कहाँ पर लिंक मिलेगी? तो यूट्यूब पे मिल जाएगी, घूमते घूमते आ जाना, नहीं तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाओ। ये देखो मैंने टेलीग्राम का लिंक दे दिया है। आप सभी लोगों को अब अलविदा कहने का समय आ गया है। testbook पास खत्म हो गया तो पैक पास का इस्तेमाल करो। ये देखिए पैक पास का इस्तेमाल करो, आपका रिन्यू करो। नहीं अगर कोर्स लेना चाहते हो बेटा कोर्स तो ले ही लो, अगर बेसिक नहीं आता है पंकज सी कूपन कोड का इस्तेमाल करो। भाई साहब आप जा रहे हैं, थोड़ा नाश्ता पानी हो जाए। कोर्स जो है जितने भी बच्चे लिखना चाहते हैं क्लास के बाद कमेंट बॉक्स में जहाँ पे आप लोग होमवर्क करते थे वहाँ पे आज कोर्स लिख दो, अपने दिल की बात लिख दो, है ना। जैसे बचपन में लिखते थे ना, चींटी चढ़ी पहाड़ पे सुबह सुबेरा हो गया, और किसको देख लिया, अंकित मौर्य को देख लिया तो अंधेरा हो गया। चलिए तो ऐसे आप लोग कोर्स लिख सकते हैं। बाय गाइस, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। कल मिलेंगे सुबह छः बजे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।